गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, केम छो? उम्मीद है आप सब लोग बेहतर होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम बात करेंगे प्लांट एनाटॉमी के ऊपर, मतलब Anatomy Of Flowering Plants पर हम बात करेंगे। तो चैप्टर में हम बेसिकली हम कोर कॉन्सेप्ट को लेंगे और अभी हाल ही में फोकस बैच में इस चैप्टर को हमने कवर किया है। तो मैंने पहले भी आपसे कहा है कि ये जो लेक्चर है उन बच्चों के लिए हैं जो ऑलरेडी एक बार रेगुलर क्लास के पूरे लेक्चर को देख चुके हैं और जो रिविजन के पर्पज से यहाँ पर आए हैं उनके ये ये, ये लेक्चर है के जो बच्चे रेगुलर क्लास नहीं किए हैं बेटा तो उनके लिए उतना फायदा इस लेक्चर से नहीं होगा। ये इसके लेक्चर के लिए जरूरी यह है कि एक बार आप रेगुलर क्लास पूरे पढ़े हो, आपके पास अपने नोट्स हो बनाए हुए, जो क्लास में मैंने पढ़ाया है वो नोट्स पास रखेंगे आप, और तो इसमें हम क्विक रिवीजन कर पाएंगे। और मैंने आपसे कहा ना बेटा कि हमारा पर्पस, हमारा जो ओवरऑल पर्पस है वो पर्पस क्या है हमारा, हमारा ओवरऑल जो पर्पस है वो पर्पस ये है कि हम साथ में शॉर्ट नोट बनाते हुए चले और ऐसे शॉर्ट नोट बनाए हम जिनको हम जो है वो दो तीन पेज में जिनको हम जो है क्विकली रिवाइज कर सकें हम, ठीक है ना। तो हम कोर कॉन्सेप्ट को समझते हुए और कुछ शॉर्ट नोट बनाते हुए बेटा हम आगे बढ़ेंगे इसमें, ठीक है ना। आज मैं बहुत दिनों के बाद, समझ लीजिए मार्च ट्वेंटी, ट्वेंटी के बाद जो है आज मैं जो है वो रिकॉर्डिंग कर रहा हूं अपने ऑफिस के स्टूडियो में के, क्योंकि मेरे घर के आसपास रिनोवेशन का काम चल रहा है, तो पड़ोस में ही मैंने आपको कभी बोल, पता नहीं आपको बोला या नहीं बोला मैंने, तो उसके चलते जो है मुझे बहुत शोर होने रहने के कारण मुझे इस ऑफिस आना पड़ा। और चलो ठीक है, अच्छी बात है, है ना, इस बहाने कम से कम जो है वो ऑफिस आने का मौका मिला, क्योंकि अभी जो है ऑलमोस्ट सब आदतें बदल चुकी हैं इस लॉकडाउन के चलते। चलो तो अभी हम क्या करते हैं बेटा, हम जो है वो आज मैंने कहा ना कि Anatomy Of Flowering Plants में हम की कोर कॉन्सेप्ट को देखेंगे हम, ठीक है। तो मुझसे ये एक्सपेक्ट मत कीजिएगा कि हर चीज को डिटेल में बताऊंगा मैं, ठीक है। मैं ये मानकर चल रहा हूं कि आप रेगुलर बैच, बैच का या रेगुलर लेक्चर आप एक बार ऑलरेडी देखे हुए हैं, आप क्लास पूरी अटेंड की है आपने, आपके पास नोट्स हैं और हम अभी रिवाइज करने यहाँ आए हुए हैं, ठीक है ना। और यदि ऐसा नहीं है तो लेक्चर बंद कीजिए, रेगुलर लेक्चर देखिए और अपने नोट्स को रिवाइज कीजिए बेटा, ठीक है ना। तो हम एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग यहां पर चलेंगे। चलिए अब आप देखो, सबसे पहली बात यह है बेटा कि हमें ध्यान रखना है कि जब भी हम जो है वो, जब कभी हम एनाटॉमी वर्ड का इस्तेमाल करते हैं तो हमें पता होना चाहिए पहला पॉइंट, फर्स्ट पॉइंट हमने क्या लिखा, हमने लिखा what is the meaning of anatomy. Anatomy का मतलब क्या होता है बेटा, ठीक है, तो हमने ऐसे ही लिखा। एनाटॉमी का मतलब ये होता है कि किसकी बॉडी के इंटरनल ऑर्गेनाइजेशन, कहना हम क्या बोलते हैं बेटा, हम लिखते हैं कि study of, study of internal structure of plants के, उसे हम प्लांट एनाटॉमी कहते हैं, ठीक है ना। यहाँ पे इन्होंने एनसीईआरटी में केवल एनाटॉमी लिखा हुआ है, तो एनाटॉमी बेटा प्लांट की भी होती है, एनिमल की भी होती है। तो कायदे में ये क्या हो गया, ये हो गया कि study of internal structure of plant is called plant anatomy. Clear, ठीक है।
अब दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या आता है यहाँ पे, दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट ये आता है, वो आता है टिश्यू क्या होता है, ठीक है, टिश्यू क्या होता है, ठीक है। अगेन तो हमें याद रखना है बेटा, टिश्यू जो है, टिश्यू की डेफिनेशन होती है उसमें हमको याद, याद रखना है कि tissue is a group of cell. तो हमने क्या लिखा इसमें, हमने, हमने लिखा इसमें it is a group of cell, कोशिकाओं का जो है वो ग्रुप ऑफ सेल्स के कोशिकाओं का एक गुच्छा होता है। लेकिन खास बात यह है, इसकी खास बात यह है कि they are similar in origin, ये उत्पत्ति में समान होना चाहिए, सिमिलर इन ओरिजिन। यदि ओरिजिन में समान नहीं है तो वो टिश्यू नहीं बना पाएंगी बेटा के, they must be common in origin या सिमिलर इन ओरिजिन होना चाहिए, कॉमन ओरिजिन की होना चाहिए के। देन टिश्यू इज स्पेशलाइज्ड के, specialised for a particular function के, ये स्पेशलाइज होता है मतलब टिश्यू का अपना एक पर्पस होता है, एक उद्देश्य होता है काम करने का, तो they are specialised for a particular function के, किसी विशेष कार्य को करने के लिए ये स्पेशलाइज होते हैं के। तो इसका मतलब ये है कि दे परफॉर्म कॉमन फंक्शन। जब जो है टिश्यू की जब सेल्स जो है वो कॉमन ओरिजिन की एक ग्रुप बना रही हैं तो वो ग्रुप कोई पर्टिकुलर काम करेंगी, कॉमन फंक्शन करेंगे वो, ठीक है। तो क्या लिखा है एनसीईआरटी में, tissue is a group of cells having a common origin and usually performing common function, ठीक है ना बेटा, है ना, ठीक। अब याद रखिए बेटा, यहाँ पे, यहाँ पर एक बात हम थोड़ी सी यहाँ पर ऐड करेंगे, यहाँ पे हम छोटी एक बात को यहाँ पर हम जोड़ेंगे, यहाँ पर ऐड करेंगे हम, ठीक है। वो ये ऐड करेंगे बेटा यहाँ पर हम कि टिश्यू जो है दे मे बी होमोजीनस, ठीक है, होमोजीनस हो सकते हैं वर्सेस हेटेरोजीनस हो सकते हैं, ठीक है। आप केवल जो है ऐसे ही वर्ड लिखिएगा, लंबी चौड़ी कहानी मत लिखिएगा क्योंकि ये रिवीजन के नोट्स बन रहे हैं, ठीक है। तो होमोजेनस मतलब एक समान कोशिकाओं से बना होगा, वन टाइप ऑफ सेल, ठीक है, वन टाइप ऑफ सेल। और हेटेरोजेनस का मतलब होगा डिफरेंट टाइप ऑफ सेल, अलग अलग तरह की कोशिकाओं से मिलकर बना होगा तो हेटेरोजेनस बोलेंगे। एक समान कोशिकाओं से मिलकर बना होगा तो होमोजीनस बोलेंगे उसको हम, ठीक है। ये भी समझ में आया। फिर इसके अलावा फिर हमने कहा कि टिश्यू कैसे हो सकते हैं, हमने कहा ये हो सकते हैं डिवाइजिबल और वर्सेस नॉन डिवाइजिबल, ठीक है, डिवाइड होने वाले और डिवाइड नहीं होने वाले, होने वाले, ठीक है, डिवाइड होने वाले और डिवाइड नहीं होने वाले। तो हमने क्या कहा, हमने कहा जो डिवाइड होने वाले हैं वो क्या है बेटा, वो हो गए मेरिस्टेमेटिक टिश्यू हो गए, वो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू हो गए वो, ठीक है। और जो डिवाइड नहीं होने वाले हैं वो क्या हो गए, वो हो गए परमानेंट टिश्यू हो गए वो, है ना बेटा, ठीक है, है ना। तो हमने ब्रीफ में लिखा, बिल्कुल ब्रीफ में, और ऐसे ही शॉर्ट नोट बेटा बनाते चलेंगे क्योंकि ये चैप्टर ऐसा है, इस चैप्टर में यदि हमने ये, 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 ये जो हम एक्सरसाइज कर रहे हैं ना, इसको हमने यदि नहीं किया, ठीक है, तो इसे रिवाइज करने में बहुत बोर लगता है हमको। तो हम एक flow chart point of view से बनाते हुए चलते हैं इसमें साथ में, है ना, ठीक है। फिर अब जो डिवाइड करने वाले क्या है, वो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू होते हैं बेटा, ना, ना, नहीं डिवाइड करने वाले परमानेंट टिश्यू होते हैं, ठीक है। फिर जब हम बात करते हैं बेटा, हम बात करते हैं मेरिस्टेमेटिक टिश्यू की बात करते हैं हम, हमने क्या कहा, हमने कहा एक सेकेंड, हम इसको बैक, बैक, बैक लेते हैं, ठीक है। जब बेटा हम जो है वो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू की बात करते हैं यहाँ पे हम, हाँ ठीक है, तो हमने क्या कहा, हमने कहा कि जब आप बोलेंगे मेरिस्टेम, ठीक है, मेरिस्टेम, कुछ बातें लिखी हमने, हमने कहा have capacity to divide, capacity to divide, ठीक है, इनमें विभाजन की क्षमता होती है, they have capacity to divide, विभाजन की क्षमता होती है, ठीक है, ठीक। फिर हमने क्या लिखा, हमने लिखा ये कि यदि हम बात करें on the basis of location, इनकी स्थिति के आधार पर बात करें कहां कहां प्रेजेंट होते हैं ये, तो हम बोलेंगे एक होते हैं एपिकल मेरिस्टेम होते हैं, दूसरे होते हैं बेटा इंटर कैलरी मेरिस्टेम होते हैं, ठीक है, तीसरे होते हैं क्या बेटा लेटरल मेरिस्टेम होते हैं, ठीक है। तो एपिकल मेरिस्टेम हो गया, इंटरकैलरी मेरिस्टेम हो गया और लेटरल मेरिस्टेम हो गया, ठीक है। फिर जब हम बात करते हैं on the basis of origin के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करते हैं, किस प्रकार उत्पन्न हुए ये, तो हम बोलेंगे ये होते हैं प्राइमरी मेरिस्टेम होते हैं, और हम बिल्कुल NCERT के अकॉर्डिंग बात करें, और होते हैं सेकेंडरी मेरिस्टेम होते हैं, ठीक है। ऐसा बोलते हैं कि प्राइमरी मेरिस्टेम प्रो मेरिस्टेम से बनता है, सेकेंडरी मेरिस्टेम परमानेंट सेल्स के डिवाइड करने की क्षमता वापस लाने पर बनता है। तो सेकेंडरी मेरिस्टेम दो तरह के हो गए इसके। फिर याद रखिएगा यहां पर एक पॉइंट और ध्यान रखेंगे हम कि मेरिस्टेमेटिक सेल्स जो होती हैं, ठीक है, दिस सेल्स जो मेरिस्टेमेटिक सेल्स होती हैं उनके बीच में नो, नो इंटरसेलुलर स्पेस, उनके बीच में इंटरसेलुलर स्पेस नहीं होता है, याद रखिएगा, ठीक है। यानी जो मेरिस्टेमेटिक कोशिकाएं होती हैं उनके बीच में इंटरसेलुलर स्पेस, अंतरकोशिका जो है वो स्थान नहीं होते हैं, मतलब कॉम्पैक्टली अरेंज सेल्स होती हैं, लेस डिफरेंशिएटेड सेल होती हैं, तभी वो डिवाइड करके परमानेंट सेल्स को बना सकती हैं उठ के। तो मेरिस्टेमेटिक सेल डिवाइड करती है और किसको बनाती है, परमानेंट सेल्स को बनाती है बेटा, ठीक है। और वर्ड मेरिस्टोस का मतलब क्या होता है, डिवाइजिबल। वर्ड मेरिस्टोस का मतलब क्या होता है, डिवाइजिबल, क्लियर, ठीक है। और ऐसे मेरिस्टेम जो, जो प्लांट्स होते हैं, प्लांट्स में क्या होता है बेटा, प्लांट्स में होते हैं ग्रोइंग पॉइंट्स के, प्लांट्स में होते हैं ग्रोइंग पॉइंट्स, ठीक है, ग्रोइंग पॉइंट्स होते हैं। ये ग्रोइंग पॉइंट क्या होते हैं, ये होते हैं शूट टिप, नोट कर लेना बेटा के, और होते हैं रूट टिप होते हैं इसके, जहां पर हमको एपिकल मेरिस्टेम देखने मिलता है। इंटरकैलरी मेरिस्टेम हमको कहां देखने मिलता है, हमको बीच बीच में स्टेम में देखने मिलता है, मोनोकॉट्स के अंदर बड़ा कॉमन देखने मिलता है, ग्रासेस में देखने मिलता है, जो कि एपिकल मेरिस्टेम के समान ही काम करता है। अब बेटा देखो याद रखना है, यहाँ पे, यहाँ पर हमने बात किया, ये तो हमने बात किया मेरिस्टेम के बारे में। अब मेरिस्टेम जब डिवाइड करता है तो मैंने क्या कहा आपसे कि जो एपिकल मेरिस्टेम है और इंटरकलरी मेरिस्टेम है, ठीक है, ये करते हैं प्राइमरी ग्रोथ, ये करते हैं प्राइम, हमने ऐसा लगा दिया, ये करते हैं प्राइमरी ग्रोथ के। जबकि जो लेटरल मेरिस्टेम, जो लेटरल मेरिस्टेम है वो करता है सेकेंडरी ग्रोथ, वो करता है सेकेंडरी ग्रोथ करता है वो के। हमने ऐसा सिंबल बना लिया, हमने लंबा सिंबल एरो बनाया, मतलब ये प्राइमरी ग्रोथ लंबाई में ग्रोथ करेगा और लेटरल मेरिस्टेम जो है वो विड्थ में ग्रोथ करेगा वो, ठीक है ना, क्लियर। प्राइमरी मेरिस्टेम हमने क्या बोला, ये प्राइमरी ग्रोथ करता है जो कि किसमें होती है, वो लंबाई में होती है। और सेकेंडरी मेरिस्टेम क्या करता है, ये गर्थ बढ़ाता है, चौड़ाई में वृद्धि करता है, ठीक है, सेकेंडरी ग्रोथ बोलते हैं इसको। तो प्राइमरी ग्रोथ लंबाई में होती है, सेकेंडरी ग्रोथ जो होती है वो तने की चौड़ाई में होती है, ठीक है। तो हमने यहाँ पे सिंबल लगा लिए जो हमको ग्रोथ के बारे में बतला रहे हैं, क्लियर, ठीक है। याद रखिएगा कि रूट में, रूट में जो एपिकल मेरिस्टेम होता है वो सब टर्मिनल पोजीशन में होता है, क्योंकि वो एपिकल मेरिस्टेम रूट कैप के पीछे होता है, ठीक है। एपिकल, आज बेटा मैंने कहा ना आपसे कि स्टूडियो में रिकॉर्डिंग हो रहा है बहुत दिनों के बाद, तो साउंड में थोड़ा सा आपको अंतर आ सकता है, कम या ज्यादा लग सकता है, तो उसको आप मुझे बता देना तो मैं उसको एडजस्ट कर लूंगा, ठीक है ना। तो अभी मैंने क्या कहा आपसे कि जो रूट है, रूट में जो है एपिकल मेरिस्टेम सब टर्मिनल पोजीशन में होता है, रूट कैप के ठीक पीछे होता है, क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखो ना, अब आप क्या देख रहे हैं, आप देख रहे हैं यहां पर एपिकल मेरिस्टेम रूट का और शूट का आपको दिखाई पड़ रहा है। यहाँ पे के गौर से देखिए, यानी रूट कैप है, रूट कैप के पीछे आपको रूट को एपिका एपिकल मेरिस्टेम दिखाई पड़ रहा है, मतलब एपिकल मेरिस्टेम यहाँ पर जो है वो सब टर्मिनल पोजीशन में होता है, इसलिए रूट में जो ग्रोथ होती है वो जस्ट बिहाइंड द एपेक्स, यानी एपेक्स के ठीक पीछे, ने सिरे के ठीक पीछे वृद्धि हमको रूट में देखने मिलती है। और शूट में जो ग्रोथ होती है वो कहाँ होती है, वो टर्मिनल ग्रोथ होती है, शूट में टर्मिनल ग्रोथ होती है। याद रखिएगा बेटा, जो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू होते हैं, जो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू होते हैं ये डिवाइड करते हैं, ठीक है, और ये परमानेंट टिश्यू को ये उत्पन्न करते हैं, परमानेंट टिश्यू को ये उत्पन्न करते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि एक सेल डिवाइड की और दो, दोनों सेल परमानेंट टिश्यू बन गई। क्या होता है, जैसे देखिए ग्रोथ का पैटर्न समझ लीजिए कि एक सेल है, ये मेरिस्टेमेटिक सेल है, हमने रेड से बनाया इसको, ये हमने कहा ये मेरिस्टेमेटिक सेल है, ये डिवाइड की, दो सेल बनी यहाँ पे, ठीक है, एक सेल बन गई परमानेंट सेल बन गई, एक मेरिस्टेमेटिक सेल बनी, रिप्लेस किया उसने, फिर ये डिवाइड की तो एक मेरिस्टेमेटिक सेल बन गया और एक ये, और एक ये बन गया परमानेंट सेल बन गया के, फिर डिवाइड किया ये, ठीक है, तो एक मेरिस्टेमेटिक सेल बन गया और एक परमानेंट सेल बन गया, एक परमानेंट सेल बन गया। याद रखिएगा परमानेंट सेल जो होती है वो डिवाइड नहीं करती है, ठीक है, इसलिए हमेशा मेरिस्टेमेटिक सेल अपने आप को बचा कर रखती है, यानी एक मेरिस्टेमेटिक सेल डिवाइड करती है, और जो डिवीजन होता है वो कैसे होता है, वो होता है थ्रू माइटोसिस। वृद्धि का जो विभाजन होता है बेटा वो होता है माइटोसिस। क्लियर? तो इसका मतलब यह है कि 128 रूट टिप सेल को बनाने के लिए 120, 128 जो है वो रूट, रूट टिप सेल को बनाने के लिए मेरिस्टेम रूट टिप सेल के, अ, अ, मेरिस्टेम कितनी बार डिवाइड करेगा, मतलब हम बोले रूट अपेक्स में 128 सेल को बनाने के लिए मेरिस्टेम डिवाइड करेगा 127 टाइम डिवाइड करेगा। गलती मत करना, ठीक है, याद रखना, ठीक है, एन माइनस वन, ठीक है। कैसे देखो कैलकुलेट करके दिखाया मैंने आपको। अब यहां पर हमने क्या बोला, हमने कहा आपसे कि जो है 128 सेल को बनाने के लिए मेरिस्टेम कितनी बार डिवाइड करेगा, तो हम बोलेंगे वो 127 टाइम डिवाइड करेगा, क्योंकि जब भी डिवाइड करता है दो सेल बनती है, एक मेरिस्टेम के रूप में काम करती है और एक परमानेंट सेल बनती है। फिर मेरिस्टेम वाली तो परमानेंट सेल डिवाइड नहीं करती है। हम क्या करते हैं, हम ऐसे कैलकुलेट कर रहे हैं इसको, हम कहते हैं 1 से 2, 2 से 4, 4 से 8, ऐसा हो ही नहीं रहा ना। 1 से 2 हुआ, 2 में से फिर 1 से 2 हुआ, दूसरी वाली सेल डिवाइड ही नहीं की यहां पे, इसलिए ऐसा होता है। स्पेशल केस है ये एपिकल मेरिस्टेम के लिए, याद रखिएगा, ठीक है। फिर याद रखना बेटा कि जैसे एक्सिलरी बड है, ठीक है, axillary bud it is a, uh, part of the apical meristem, ये एपिकल मेरिस्टेम का ही भाग होती है। एक्सिलरी बड जो होती है it is a part of the apical meristem. Axillary bud जो होती है वो एपिकल मेरिस्टेम का ही भाग होती है बेटा, और ये स्टेम की ब्रांच को बनाने में के लिए, स्टेम की ब्रांच हुआ लीफ के एक्सेस में पाई जाती है, लीफ के एक्सेस में देखने मिलती है, स्टेम की ब्रांच को बनाती है, कई बार मॉडिफाइड होकर थॉर्न को बनाती है, कांटों को बनाती है, ठीक है, क्लियर, ठीक है। तो ये एक्सिलरी बड होती है ये एपिकल मेरिस्टेम का ही पार्ट होती है, it is the left behind part of the apical meristem, और ये जो है वो लीफ के एक्सेस में देखने मिलती है, इसलिए इसको हम एक्सिलरी बड कहते हैं। और एक्सिलरी बड जो होती है ये भी जो है बेटा मतलब प्राइमरी ग्रोथ है, प्राथमिक वृद्धि में ही रोल प्ले करती है, क्योंकि ये एपिकल मेरिस्टेम का भाग होती है, ठीक है। फिर इंटरकलरी मेरिस्टेम जो है कहां होता है, हमको देखने मिलता है ग्रासेस में, घास में देखने मिलता है। और ये क्या करता है बेटा, ये जो एपिक, देखो अब यदि हम एपिकल मेरिस्टेम को देखें तो मैंने कहा ये एपिकल मेरिस्टेम हो गया, स्टेम का बात करें हमके, ये हमने कहा ये एपिकल मेरिस्टेम हो गया, रेड से मार्क किया हमने, ठीक है, ठीक। और उसके बाद क्या, उसके बाद ये पूरी की पूरी जो है permanent cells, permanent cells present हैं, ठीक है। नॉर्मल प्लांट्स में ऐसा होता है, लेकिन ग्रासेस में क्या होता है कि एपिकल मेरिस्टेम के बाद यहाँ पे जो है हमको कुछ पट्टियां हमको इंटरकलरी मेरिस्टेम की देखने मिलती हैं। ऐसा इसलिए होता है कि ग्रासेस के, के ऊपरी हिस्से को एनिमल्स खा जाते हैं, तो उससे प्राइमरी ग्रोथ यदि ऐसा होता रहा तो प्राइमरी ग्रोथ हो नहीं पाएगा, तो एक एडाप्टेशन के रूप में डेवलप हुआ, कुछ मेरिस्टेम का हिस्सा लीफ के अंदर नीचे अंदर, अंदर तरफ होता है, स्टेम में होता है, जो कि क्या होता है, जो कि इसे हम इंटरकलरी मेरिस्टेम कहते हैं, ग्रासेस के अंदर देखने मिलता है। और जब ऊपर का एपिकल मेरिस्टेम डैमेज हो गया तो भी प्लांट ग्रो लंबा हो सकता है, प्राइमरी ग्रोथ को कर सकता है, क्योंकि उसमें इंटरकलरी मेरिस्टेम देखने मिलता है। मतलब इंटरकलरी मेरिस्टेम जो है वो भी प्राइमरी ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, ठीक है, क्लियर। प्राइमरी ग्रोथ मतलब लंबाई में होता है, और प्राइमरी मेरिस्टेम मतलब जो पहले बनना बनने वाला मेरिस्टेम है। सेकेंडरी मेरिस्टेम जो होता है उसे हम लेटरल मेरिस्टेम भी कहते हैं। सेकेंडरी मेरिस्टेम हमेशा हमको लेटरल पोजीशन में देखने मिलेगा, और जो सेकेंडरी ग्रोथ को कराएगा जो कि विड्थ में होती है, चौड़ाई में होती है बेटा, ठीक है, क्लियर, ठीक है। तो यार अब जो लेटरल मेरिस्टेम है उसके एग्जाम्पल क्या है बेटा, उसका एग्जाम्पल है वेस्कुलर कैम्बियम, ठीक है। वेस्कुलर कैम्बियम क्या है बेटा? ये लेटरल मेरिस्टेम का एग्जाम्पल है वेस्कुलर कैम्बियम, ठीक है। दूसरा एग्जाम्पल इसका है वो है कॉर्क कैम्बियम, ठीक है, याद रखिए कॉर्क कैम्बियम। अब इसमें यदि हम देखें तो जो वेस्कुलर कैम्बियम है वो अंदर तरफ होता है, कॉर्क कैम्बियम बाहर तरफ होता है, ठीक है ना, क्लियर। याद रखिएगा इसको बेटा कि कॉर्क कैम्बियम बाहर की तरफ होता है, वेस्कुलर कैम्बियम जो होता है वो अंदर की होता है, ठीक है। जो वेस्कुलर कैम्बियम होता है ये होता है क्या, ये होता है इंट्रा स्टीलर, स्टील के ये अंदर होता है, स्टील क्षेत्र के अंदर होता है, ठीक है। और कॉर्क कैम्बियम क्या होता है, वो होता है एक्स्ट्रा स्टीलर, ठीक है। अब जिन लोगों को इसका मतलब नहीं मालूम है तो चलो बतलाता हूं स्टील क्या होता है बेटा, ठीक है। तो एक्स्ट्रा स्टीलर, ठीक है। Central cylindrical part of stem, तने का केंद्रीय बेलनाकार भाग जो है वो स्टील कहलाता है, ठीक है। अब ये क्या होता है स्टील, हम इस पर थोड़ी देर बाद बात करें, दो पांच मिनट के बाद हम बात करते हैं बेटा, जब हम देखेंगे ना ट्रांसवर्स सेक्शन देखेंगे डाइकॉट स्टेम का, तब इस पर हम बात करेंगे, ठीक है। चलिए, तो हमने क्या देखा, हमने बात किया लेट सेकेंडरी मेरिस्टेम या लेटरल मेरिस्टेम का, हमने यहाँ पर बात किया हमें पर, ठीक है ना, क्लियर। अब एक बात और याद रखना बेटा यहाँ पे कि जो वेस्कुलर कैम्बियम है, चूंकि जो वेस्कुलर कैम्बियम है, जो वेस्कुलर कैम्बियम है उसके बारे में एक बात याद रखना आप, वेस्कुलर कैम्बियम जो है वो दो हिस्सों से मिलकर, दो पार्ट से मिलकर वो बना होता है। वेस्कुलर कैम्बियम दो पार्ट से मिलकर बना होता है, एक होता है, एक होता है बेटा फेसिकुलर कैम्बियम, एक होता है फेसिकुलर कैम्बियम, ठीक है, और दूसरा होता है इंटरफेसिकुलर कैम्बियम, इंटरफेसिकुलर कैम्बियम, ठीक है। तो फेसिकुलर कैम्बियम और इंटरफेसिकुलर कैम्बियम में क्या फर्क है हम आगे देखते हैं। अभी इतना याद रखिएगा कि जो फेसिकुलर कैम्बियम होता है it is primary in origin, ये शुरू से प्रेजेंट होता है, प्राइमरी ओरिजिन का होता है, और इंटरफेसिकुलर कैम्बियम जो होता है वो सेकेंडरी ओरिजिन का होता है। दिमाग में रखना आपके, हमने पी लिख दिया यहाँ पे, यहाँ पर एस लिख दिया ताकि कंफ्यूजन ना हो, है ना। इसका मतलब है कि वेस्कुलर कैम्बियम का जब ओरिजिन होता है, जब वेस्कुलर कैम्बियम रिंग बनती है तो पार्टली प्राइमरी ओरिजिन की होती है और पार्टली वो सेकेंडरी ओरिजिन की होती है। प्राइमरी ओरिजिन का क्या हो गया इसमें, फेसिकुलर कैम्बियम हो गया। सेकेंडरी ओरिजिन का क्या हो गया इसमें, इंटरफेसिकुलर कैम्बियम हो गया। ये क्लियर कैसे बनता हम सब पढ़ेंगे बेटा। अभी मैंने आपको केवल ये कि ये क्वेश्चन एग्जाम के है ना, और हमारे पास शॉर्ट नोट में ये पॉइंट ऐसे लिखे हुए होना चाहिए, ठीक है। फिर जो डिवाइड नहीं करती है वो परमानेंट टिश्यू बनाते होते हैं बेटा, परमानेंट सेल डिवाइड नहीं करती हैं, जो प्राइमरी प्लांट बॉडी को बनाती हैं, ठीक है। अब यदि हम परमानेंट, यदि हम जो है वो परमानेंट टिश्यू की बात करें, परमानेंट टिश्यू की हम बात करें तो याद रखना बेटा यहाँ पे कि यहां पर जो है वो एक होते हैं सिंपल परमानेंट टिश्यू, एक होते हैं सिंपल परमानेंट टिश्यू, ठीक है। और दूसरे होते हैं बेटा क्या, वो होते हैं कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू, ठीक है, कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू, ठीक है। सिंपल परमानेंट टिश्यू के तीन टाइप होते हैं, पैरेन्काइमा, कोलेनकाइमा और स्क्लेरेन्काइमा, ठीक है। स्क्लेरेन्काइमा के दो टाइप होते हैं, फाइबर और स्केलरेट्स, ठीक है। कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू दो तरह के होते हैं, जाइलम और फ्लोएम, ठीक है बेटा, है ना। फिर याद रखना है हमको, सिंपल परमानेंट टिश्यू होते हैं होमोजीनस, एक समान सेल्स, एक ही तरह की सेल से बने होते हैं, जबकि कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू होते हैं हेटेरोजीनस, ठीक है, जो कि विषम प्रकार की कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं, डिफरेंट टाइप की सेल्स यहां पर पाई जाती हैं इनके। तो ये तो बात की हमने परमानेंट टिश्यू की बेटा। अब परमानेंट टिश्यू में आप क्या देख रहे हैं, आपको इमेज में ए इमेज दिखाई पड़ रही है, ये है parenchyma, this is the parenchyma, ठीक है, है ना, जो सबसे सिंपलेस्ट टाइप की सिंपल परमानेंट टिश्यू होते हैं। फंडामेंटल जो है वो जो है हम बोलते हैं फंडामेंटल टिश्यू ऑफ प्लांट होता है, फाउंडेशन टिश्यू ऑफ प्लांट होता है, जो किसी भी तरह के दूसरे टिश्यू को बनाने में रोल प्ले करता है। ये ट्रांसफॉर्म होकर किसी भी तरह के टिश्यू को बना सकता है। तो ये सबसे एक, एक, एक प्लांट की प्राइमरी प्लांट बॉडी में सबसे अधिक जो टिश्यू पाया जाता है वो होता है पैरेन्काइमा टिश्यू होता है, ठीक है। ऐसी पैरेन्काइमा जिसमें क्लोरोफिल पिगमेंट होता है, जो उसमें क्लोरोप्लास्ट होता है, जो ग्रीन फोटोसिंथेटिक होती है, उस पैरेन्काइमा को हम क्या बोलते हैं, उसके लिए वर्ड यूज करते हैं हम क्लोरेनकाइमा वर्ड यूज करते हैं, उसे हम क्लोरेनकाइमा कहते हैं, ठीक है। लीफ के अंदर, पत्तियों के अंदर, लीफ के अंदर, लीफ के अंदर जो पैरेन्काइमा होती है उसे हम मीजोफिल कहते हैं, ठीक है। अब जो जानकारी हमारे पास है हम उसको रिवील कर रहे हैं, निकाल रहे हैं हम, ठीक है। फिर जो हाइड्रोफाइट होते हैं, पानी में पाए जाने वाले प्लांट होते हैं, जलोद्भिद पौधे होते हैं, उनको वाटर सरफेस पे तैरने में हेल्प करने वाले ऐसी पैरेन्काइमा जिसके बीच में इंटरसेलुलर स्पेस बड़े-बड़े होंगे, एयर स्पेस मिलेगा और एयर के होने से वायोन्सी मिलेगा, तो प्लांट तैरेगा पानी के ऊपर, तो उसे क्या बोलते हैं, उसे बोलते हैं हम एरेनकाइमा। उसके लिए हम एरेनकाइमा वर्ड यूज करते हैं। तो पैरेन्काइमा में क्लोरेनकाइमा क्या होता है, मीजोफिल क्या होता है, एरेनकाइमा क्या होता है, ये आपको याद रखना है बेटा, ठीक है ना। ठीक, जो सबसे कॉमन क्वेश्चन एग्जाम के वो दिमाग में रखना है, ठीक है। फिर दूसरा आप देख रहे हैं यहाँ पे दूसरा दिखाई पड़ रहा है आपको, सेकंड दिखाई पड़ रहा है, ये है कोलेनकाइमा, ठीक है। अब कोलेनकाइमा की खास बात ये होती है, it is present only in dicot stem में मिलेगा आपको केवल ये, और उसमें भी कहां मिलेगा आपको, केवल और केवल आपको हाइपोडर्मिस में देखने मिलेगा। याद रखिए, हाइपो मतलब नीचे, एपिडर्मिस के ठीक नीचे वाली सरफेस को हाइपो हाइपोडर्मिस कहते हैं हम, ठीक है। तो याद रखिएगा।
जो कोलेनकाइमा है वो कभी भी आपको मोनोकॉट में देखने नहीं मिलेगी, ना मोनोकॉट के रूट में, ना स्टेम में, ना लीफ में के। आपको डाइकॉट स्टेम में देखने मिलेगी, डाइकॉट की रूट में देखने नहीं मिलेगी कोलेनकाइमा। और कोलेनकाइमा में होता है प्राइमरी डिपोजिशन, जो सेल वॉल होती है से, सेल की, वो कॉर्नर्स पे, किनारों पर जो है उसमें सेलुलोज और पैक्टिन एक्स्ट्रा जमा होता है, तो हम बोलते हैं कॉर्नर्स पे थोड़ी सी अनइवनली थिक हमको सेल वॉल देखने मिलती है कोलेनकाइमा में, जो इसकी कैरेक्टरिस्टिक होती है, जो इसको पेरेन्काइमा से डिफरेंशिएट करती है। Collenchyma living mechanical tissue of plant होता है, पौधे का जीवित यांत्रिक ऊतक होता है कोलेनकाइमा। जबकि स्क्लेरेन्काइमा क्या होता है, dead mechanical tissue of plant होता है। याद रखिएगा, इसमें से इन तीनों में से पेरेन्काइमा, कोलेनकाइमा और नंबर तीन पर जो बना हुआ है वो है स्क्लेरेन्काइमा। ये आप देख रहे हो फाइबर सेल दिखाई पड़ रही है, स्केलेरिड या स्टोन सेल दिखाई पड़ रही है। इनमें से जो नॉन लिविंग है, जो जीवित नहीं है, वो क्या है बेटा, स्क्लेरेन्काइमा जीवित नहीं होती है, फाइबर नॉन लिविंग होते हैं और स्केलेरिड या स्टोन सेल वो भी नॉन लिविंग होते हैं। तो these can not be used in tissue culture, इनका टिश्यू कल्चर में यूज नहीं कर सकते हैं, इनका सेलुलर टोटिपोटेंसी में हम इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। किसकी बात कर रहे हैं हम, स्क्लेरेन्काइमा की हम बात कर रहे हैं यहाँ पर हम, ठीक है ना, क्लियर। तो चलिए, तो अभी हमने क्या देखा, हमने कहा कि parenchyma fundamental tissue of the plant होते हैं, अभी याद करो यहीं बैठ के, और ये फाउंडेशन टिश्यू ऑफ प्लांट कहते हैं। और जो हाइड्रोफाइट में देखने मिलेगा, इसमें एयर स्पेस देखने मिलेगा, उसे क्या बोलेंगे, उसे हम एरेनकाइमा बोलेंगे। इसमें क्लोरोप्लास्ट होगा, उसे क्या बोलेंगे बेटा, उसे हम जो है वो क्लोरेनकाइमा बोलेंगे उसको हम, ठीक है। याद रखना क्लोरेनकाइमा और कोलेनकाइमा सुनने में एक सा लगता है, मामूली फर्क है, पर एग्जाम में ध्यान से पड़ेगा कि कोलेनकाइमा पूछा है आपसे या क्लोरेनकाइमा पूछा है, तो गलती मत करना आप, ठीक है ना, क्लियर। चलिए, तो परमानेंट टिश्यू पर हम काफी सारी बातें तो ऑलरेडी कर चुके हैं यहाँ पे। तो सिंपल परमानेंट टिश्यू क्या होते हैं, कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू क्या होता है, ये भी अब देखा हमने यहाँ पे के। पेरेन्काइमा का बात किया हमने, हमने कहा पेरेन्काइमा के बारे में हमने बात किया बेटा यहाँ पे, ठीक है ना, क्लियर, ठीक। इसमें स्मॉल इंटरसेलुलर स्पेस हो सकते हैं, इसमें के कई सारे फंक्शन करती है, मतलब जो फंक्शनल टिश्यू होता है वो पेरेन्काइमा ही होता है प्लांट का के। फिर आगे बात करते हैं कोलेनकाइमा की बात करते हैं, तो मैंने कहा आपको कि ये डाइकॉट में देखने मिलता है आपको ये के, और ये डाइकॉट में कहाँ देखने मिलेगा, हाइपोडर्मिस में आपको ये देखने मिलता है। ये living mechanical tissue of the plant होता है, ठीक है ना। एक पौधे के सभी मैकेनिकल टिश्यू को एक साथ मिला के हम स्टीरोम कहते हैं, और इसमें कोलेनकाइमा और स्क्लेरेन्काइमा शामिल होते हैं। Sclerenchyma is a dead mechanical tissue of plant, जबकि collenchyma living mechanical tissue of plant होता है, ठीक है। ये मैकेनिकल सपोर्ट देता है यंग स्टेम को, और लीफ पेटियोल को भी सपोर्ट ये प्रोवाइड करता है, ठीक है। जबकि स्क्लेरेन्काइमा क्या होता है बेटा, थिक लिग्निफाइड वॉल होती है। याद रखिएगा बेटा, लिग्निन जो होती है, लिग्निफाइड वॉल, लिग्निफाइड वॉल जो होती है, जब भी आपको लिग्निफाइड वॉल देखने मिलेगी वहां पर टिश्यू की हो जाएगी मृत्यु, ठीक है, डेड। एंड लिग्निफाइड वॉल जहां भी देखने मिलेगी वहां पर जो है आप पाएंगे कि सेल्स की जो है डेड हो जाती, डेथ हो जाती है सेल्स की, ठीक है, चाहे वो जाइलम वेसल की वॉल हो, ठीक है, और चाहे वो फाइबर्स उनके। याद रखिए ट्रू फाइबर के जो ट्रू फाइबर है, एनाटॉमिकली ट्रू फाइबर, एनाटॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से ट्रू फाइबर जो होते हैं वो होते हैं स्क्लेरेनकाइमा होते हैं, स्क्लेरेनकाइमा फाइबर होते हैं, ये ट्रू फाइबर होते हैं। कॉटन फाइबर जो होता है वो सीड कोट का की सेल का एक्सटेंशन है, वो सीड है, है जो सीड हेयर एक तरह का, ठीक है ना, जो कॉटन फाइबर है। जो कॉयर है, नारियल का रेशा जो है वो क्या है, वो मीजोकार्प है ना, फ्रूट की मीजोकार्प, नारियल के पेड़ की मीजोकार्प फल की वॉल जो होती है, बीच वाली भित्ति, उसका उसका एक्सटेंशन है। पर ट्रू फाइबर जैसे जूट है, jute is a true fibre, वास्तविक फाइबर होता है, इसको हम फाइबर कहते हैं एनाटॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। अब यहां पर क्या देखा हमने, कहा यहाँ पे कि थिक लिग्निफाइड वॉल होती है। याद रखना बेटा, जब लिग्निफाइड वॉल की बात आती है तो लिग्निन की स्टेनिंग किससे करते हैं हम, सेफ्रानिन से करते हैं। सेफ्रानिन से हम लिग्निन की स्टेनिंग करते हैं। साइटोलॉजी का पॉइंट है, दिमाग में रखना है हमको के। जब इलोंगेटेड लंबी सी सेल्स होती हैं तो हम बोलते हैं cells are prosenchymatous in nature के। प्रोजेनकाइमेटस, प्रोजेनकाइमा, काइमेटस का मतलब होता है लंबी इलोंगेटेड सेल जिनके नुकीले सिरे होते हैं। नुकीले सिरों के लिए हम क्या वर्ड यूज करते हैं, हम टैपरिंग एंड, हम जो है वो एक वर्ड यूज करते हैं टैपरिंग एंड। मैं हट जाता हूं कि अभी मेरे पास यहाँ पे फैसिलिटी नहीं है अपने आप को छोटा करने की, मैं करवा लूंगा इसमें। तो अभी मैंने क्या कहा आपसे, मैंने आपसे कहा कि टैपरिंग एंड जो होता है मतलब नुकीले सिरे के, तो उनको हम क्या बोलते हैं, ऐसी सेल जिनमें कि नुकीले सिरे होते हैं, टैपरिंग एंड, तो उनको प्रोजेनकाइमेटस सेल बोलते हैं। और ऐसी फाइबर सेल को हम क्या बोलते हैं, प्रोजेनकाइमेटस नेचर की सेल बोलते हैं उसको हम, ठीक है ना, क्लियर। ये भी मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करती है। जब आप बात करते हैं, हम कॉम्प्लेक्स टिश्यू की बात करते हैं, तो कॉम्प्लेक्स टिश्यू में हम बात करते हैं बेटा जाइलम और फ्लोएम हेट्रोजेनस होते हैं, डिफरेंट टाइप के सेल से मिलकर बने होते हैं। तो पहले हम बात करते हैं जाइलम के बारे में, ठीक है। Xylem is made up of four component, चार कंपोनेंट इसमें होते हैं। क्या होता है इसमें, इसमें होता है जाइलम वेसल्स होता है, ठीक है, जाइलम ट्रैकिड होता है, जाइलम फाइबर होता है और जाइलम पैरेन्काइमा होती है। कि इसमें से आप देखेंगे कि जाइलम वेसल डेड होती है, डेड होती है, प्रोटोप्लाज्म नहीं होता है इसमें, लिग्निफाइड वॉल होती है। ट्रैकिड डेड होता है, प्रोटोप्लाज्म नहीं होता उसमें, लिग्निफाइड वॉल होती है उसमें के। फाइबर जो होता है ये भी डेड होता है, जबकि पेरेन्काइमा जो होता है वो जीवित होता है, इसमें लिविंग होता है, ठीक है। तो जाइलम में एक्सेप्ट जाइलम पेरेन्काइमा जो है, xylem is a dead tissue, केवल जाइलम पेरेन्काइमा को हटा दो तो xylem is a dead tissue, ठीक है। अब याद रखना है जो वेसल्स है, जो जाइलम में जो वेसल्स हैं, ठीक है, इनकी यदि हम बात करें तो हम क्या बोलेंगे, हम कहते हैं कि वेसल्स, जो वेसल्स हैं only in present only in एंजियोस्पर्म, ये केवल हमको एंजियोस्पर्म में देखने मिलती है इसके मतलब जो जाइलम वेसल है वो एंजियोस्पर्म की करैक्टरिस्टिक होती है, हमको एंजियोस्पर्म के अंदर वो देखने मिलती है। इसके मतलब लोअर वेस्कुलर प्लांट के अंदर हमको जाइलम में जाइलम वेसल देखने नहीं मिलती है। Vessels are the more evolve structure जो वाटर और मिनरल कंडक्शन में रोल प्ले करता है। जाइलम वाटर और मिनरल कंडक्शन में जो है वो रोल प्ले करता है। जाइलम के अंदर जो वाटर कंटेंट होता है उसमें मिनरल घुले होते हैं, उसे हम जाइलम सेप कहते हैं उसको हम, ठीक है, क्लियर। जाइलम वेसल जो होता है, यदि हम जाइलम वेसल को देखें यहाँ पे, तो वेसल में हमको क्या दिखाई पड़ेगा, हमें जो है इस प्रकार से जो है वो ओपन एंड्स दिखाई पड़ेंगे, हमें ओपन एंड ऐसे हमको ओपन एंड जो है वो दिखाई पड़ते हैं, ठीक है। हमने क्या कहा, these are the open ends, ठीक है, क्योंकि ट्रांसवर्स वॉल जो है हट चुकी होती है तो हमको ओपन एंड दिखाई पड़ते हैं, दे आर लाइक पाइप, ये पाइप के समान दिखाई पड़ते हैं। जबकि आप ट्रैकिड देखेंगे, आप जब आप ट्रैकिड को देखेंगे, ये एक ट्रैकिड है, दूसरा ट्रैकिड है, एक और ट्रैकिड है, तो ट्रैकिड के बीच में यहाँ पे हमको जो है वो कनेक्शन देखने मिलेंगे। यहाँ पे, यहाँ पे हमको ओपन एंड देखने नहीं मिलेंगे। और इन कनेक्शंस को क्या बोलते हैं, इनको बोलते हैं हम जो है वो पिट कहते हैं, ठीक है, पिट कहते हैं। सिंपल पिट या बॉर्डर पिट, दो तरह का पिट ये हो सकता है, ठीक है। ये हो गया है वेसल और ये हो गया है ट्रैकिड। जिम्नोस्पर्म के अंदर और टेरिडोफाइटा के अंदर याद रखिएगा, पहली बार वेस्कुलर बंडल का फॉर्मेशन जो है वो पहली बार वेस्कुलर टिश्यू बने थे कहां पर बेटा, टेरिडोफाइटा में बने थे। और सिंपल सी बात यह है कि टेरिडोफाइटा में फर्स्ट टाइम जो है वो टिश्यू का फॉर्मेशन हुआ था, यहाँ पे वेस्कुलर टिश्यू का फॉर्मेशन हुआ था टेरिडोफाइटा के अंदर। तो टेरिडोफाइटा में और जिम्नोस्पर्म में जाइलम केवल ट्रैकिड से मिलकर बना होता है, उनमें वेसल्स हमको देखने नहीं मिलती, उसमें वेसल हमको देखने नहीं मिलती है। क्लियर, ठीक है। अब याद रखिएगा जो जाइलम, जो जाइलम वेसल है या ट्रैकिड है, वाटर के अपवर्ड कंडक्शन में ये रोल प्ले करते हैं, ये वाटर के कंडक्शन में ये रोल प्ले करते हैं, है ना, ये वाटर के कंडक्शन में रोल प्ले करते हैं। जबकि xylem parenchyma radial water conduction में रोल प्ले करती है। जाइलम जो होता है, देखो प्राइमरी जाइलम, प्राइमरी मेरिस्टेम, जो शुरुआती मेरिस्टेम होता है वो जो जाइलम बनाते हैं वो प्राइमरी जाइलम होता है। और प्राइमरी जाइलम में भी हमको दो हिस्से देखने मिलते हैं, एक जो इनिशियल पार्ट जहां से जाइलम बनना शुरू करता है वो प्रोटोजाइलम होता है, और जहां पर जाइलम मैच्योर हो गया होता है उसे हम मेटाजाइलम कहते हैं उनके। तो ये प्रोटोजाइलम और मेटाजाइलम का डायरेक्शन जो है वो स्टेम में और रूट में अलग-अलग होता है, यानी प्रोटोजाइलम और मेटाजाइलम दोनों के का डायरेक्शन जो है वो रूट में स्टेम में अलग होता है। जैसे कि रूट में डायरेक्शन डिफरेंट है और स्टेम में डिफरेंट है। याद रखिएगा प्रोटोजाइलम मतलब है प्राइमरी जाइलम का बनने की शुरुआत, यानी जो इनिशियल सेल जो जाइलम को बनाना शुरू करती है उन्हें हम प्रोटोजाइलम कहते हैं उस हिस्से को हम, और जहां पे जाइलम पूरा बन चुका होता है वो हिस्सा मेटाजाइलम कहलाता है। तो क्या लिखा देखिए, First form xylem, primary xylem is the protoxylem, और जो लेटर बाद में जो बनता है उसे हम मेटाजाइलम कहते हैं, ठीक है ना। देखिए एक होता है एंडार्क कंडीशन, एक होता है, अब देखिए जाइलम के लिए हम फॉर्म, जाइलम फॉर्मेशन की बात करें यहाँ पर हम, तो हमने क्या कहा, यहाँ पे लिखा हमने जाइलम, मैं हट जाऊंगा बेटा के, जाइलम फॉर्मेशन, ठीक है। दो पैटर्न देखने मिलते हैं हमको, एक होता है एंडार्क और होता है एक होता है एक्सार्क। और फर्न के अंदर हमको जो है वो फर्न के स्टेम में हमको मीजार्क पैटर्न भी देखने मिलता है बेटा, याद रखिएगा के, ठीक है। जो स्टेम होता है, जो स्टेम में पैटर्न हमको देखने मिलता है एंडार्क, और रूट में देखने मिलता है हमको एक्सार्क, ठीक है ना। जब हम एंडार्क पर जब हम बात करते हैं बेटा, हम कहते हैं कि पैटर्न है एंड, एंडार्क की हम बात करें या एक्सार्क की बात करें, के देखो सिंपल सी बात है, centripetal development in root the protoxylem lies toward the periphery and metaxylem towards the centre. के रूट में क्या होता है, रूट में अब हम एक काम करते हैं, हम यहाँ पे छोटा सा डायग्राम आते हैं समझने के लिए, हम यहाँ पे छोटा सा डायग्राम आते हैं ताकि हमें याद रहे। हमने कहा ये रूट है और ये स्टेम है, ठीक है। रूट में जो, जो जाइलम के डेवलपमेंट की दिशा है वो क्या है, वो सेंट्रीपिटल है, सेंट्रीपिटल सेंटर की ओर है, ठीक है ना, ठीक। और स्टेम में क्या है, स्टेम में जो है सेंटर से बाहर है, ठीक है। मतलब ये अब जो एरो दिखाई पड़ रहा है उसमें ये क्या हो गया बेटा, प्रोटोजाइलम, यानी प्रोटोजाइलम ये हो गया और मेटा, मैंने कहा आपसे क्या कहा कि रूट में प्रोटोजाइलम पेरीफेरी पर होगा, मेटाजाइलम सेंटर में होगा, क्योंकि डायरेक्ट जो एरो है, एरो का जो बैक पोर्शन है वो प्रोटोजाइलम है और अगला सिरा क्या है उसका वो मेटाजाइलम है। तो रूट में, रूट में जाइलम का जो डेवलपमेंट है, रूट में जाइलम का जो डेवलपमेंट होता है वो सेंट्रीपिटल होता है, केंद्र की ओर होता है, मतलब प्रोटोजाइलम पेरीफेरी में होगा, मेटाजाइलम सेंटर में होगा, और ऐसे जाइलम को हम क्या बोलते हैं, एक्सार्क बोलते हैं हमके। और एंडार्क में ठीक अपोजिट होगा कि प्रोटोजाइलम जो है वो सेंटर में होगा और मेटाजाइलम जो होगा वो पेरीफेरी पर होगा, तो उसे हम एंडार्क कंडीशन बोलते हैं, जो हमको स्टेम के अंदर देखने मिलती है। तो एंडार्क जाइलम कहां होता है, वो स्टेम में होता है। एक्सार्क कहां होता है, रूट में होता है। एक्सार्क का मतलब सेंट्रीपिटल डेवलपमेंट, प्रोटोजाइलम पेरीफेरी में होगा, मेटाजाइलम सेंटर की तरफ होगा, ठीक है। जबकि उसे हम क्या बोलेंगे, एक्सार्क बोलेंगे। और एंडार्क का मतलब क्या होता है कि प्रोटोजाइलम जो है वो सेंटर में होगा और मेटाजाइलम जो है वो पेरीफेरी की ओर होगा, ठीक है ना, क्लियर। चलिए अब देखो यहां पर हम ट्रैकिड और वेसल देख रहे हैं, ट्रैकिड भी दिखाई पड़ रहा है हमें और वेसल दिखाई पड़ रहा है हमें, ठीक है, याद रखिए। एंड वेस्कुलर बंडल, अभी रिपीट कर रहा हूं दोबारा से मैं, पहली बार डेवलप हुए थे टेरिडोफाइटा के अंदर, ठीक है, फर्स्ट सक्सेसफुल लैंड प्लांट बोलते हैं उनको हम। तो टेरिडोफाइटा में और जिम्नोस्पर्म में जाइलम में जाइलम वेसल नहीं होती है, लेकिन एक्सेप्शन ये है बेटा family Gnetaceae, Gnetum, Welwitschia and Aphrida, Aphrida के नीटम प्लांट का नाम है नीटम, ठीक है, वेलविशिया एंड एफ्रिडा, ठीक है। इनमें हमको जाइलम में ये तीनों जिम्नोस्पर्म होते हैं, फैमिली नीटेसी ऑफ जिम्नोस्पर्म, इसमें जाइलम में वेसल्स देखने मिलती है, ठीक है। जबकि एंजियोस्पर्म के तीन परिवार होते हैं बेटा, विंट्रेसी, विंट्रेसी, ट्रोकोडेंड्रेसी, ट्रोकोडेंड्रेसी एंड टेट्रासेंट्रेसी, टेट्रासेंट्रेसी। ये तीनों एंजियोस्पर्म की फैमिली है, विंट्रेसी, ट्रोकोडेंड्रेसी और टेट्रासेंट्रेसी, ये एंजियोस्पर्म की फैमिलीज हैं। इनमें हमको जाइलम में जाइलम वेसल देखने नहीं मिलता है, ठीक है। Biology is the science of exception, आपको एक्सेप्शन देखने यहां पर मिलेंगे, ठीक है, याद रखना है आपको, क्लियर। फिर अब देख रहे हैं बेटा हम यहाँ पे फ्लोएम देख रहे हैं हमके। जब बेटा हम फ्लो, अब देखो ये फ्लोएम दिखाई पड़ रहा है हम यहाँ पे। फ्लोएम के बारे में याद रखना है बेटा यहाँ पे कि फ्लोएम में आपको क्या होगा, जैसे यहाँ पर जाइलम में जाइलम वेसल है तो फ्लोएम में क्या होता है, फ्लोएम में सीव ट्यूब सेल होती है, ठीक है। लेकिन फर्क इतना है कि फ्लोएम में एकमात्र डेड पार्ट, फ्लोएम में एकमात्र डेड पार्ट फ्लोएम फाइबर होता है, और उसके अलावा हम क्या देखते हैं, बाकी सभी लिविंग पार्ट होते हैं। फ्लोएम पेरेन्काइमा लिविंग होती है, जाइलम पेरेन्काइमा के समान ही है। सीव ट्यूब सेल को हम किससे कंपेयर कर सकते हैं, हम उसे जाइलम वेसल से कंपेयर कर सकते हैं। जो एंजियोस्पर्म के अंदर जाइलम वेसल है तो यहां पर सीव ट्यूब सेल देखने मिलता है जो फूड का कंडक्शन करता है। सीव ट्यूब सेल जो है वो एक प्रकार से हमारे एनिमल किंगडम में जब हम आरबीसी की बात करते हैं ना कि मैमेलियन आरबीसी में न्यूक्लियस नहीं होता है, ठीक है, मैच्योर आरबीसी में, तो ऐसे ही यहाँ पे सीव ट्यूब सेल जब डेवलप होती है तो उसमें जो है वो लिविंग प्लांट सेल है, उसमें न्यूक्लियस खुद का नहीं होता है, तो उसके साइटोप्लाज्म का जो मेंटेनेंस है वो कंपेनियन सेल का न्यूक्लियस करता है। कंपेनियन सेल का मतलब ये दोस्त या सखी कोशिका, ठीक है, जो उसका सीव ट्यूब सेल का ध्यान रखती है, क्लियर। तो इसका मतलब है एक आइसोलेटेड सीव ट्यूब सेल जो कि लिविंग होती है वो उसका भी हम टोटीपोटेंसी में इस्तेमाल नहीं कर सकते, उसका भी टिश्यू कल्चर में यूज नहीं कर सकते हैं, उसमें भी टोटीपोटेंसी देखने नहीं मिलेगा। कारण उसके पीछे ये कि उसमें न्यूक्लियस नहीं होता है, क्लियर, ठीक है। तो देखिए अब जो फ्लोएम है, के अब हम यहाँ पे मैंने कहा कि फ्लोएम है, फ्लोएम में भी क्या होता है, फ्लोएम में भी चार कंपोनेंट हो गए बेटा यहाँ पे के। एक हो गया आपका सीव ट्यूब सेल जो एंजियोस्पर्म में होगा, और जिम्नोस्पर्म में क्या होंगी, सिंपल सी सीव सेल देखने मिलेंगी, ठीक है, या तो सीव ट्यूब सेल होंगी या सीव सेल। जिम्नोस्पर्म में सीव सेल होती है, टेरिडोफाइटा में सीव सेल होती है, जबकि एंजियोस्पर्म में क्या होती है, सीव ट्यूब सेल होती है। दूसरा कंपेनियन सेल देखने मिलेंगी आपको, ठीक है, companion, companion cell, companion cell आपको जो है वो कंपेनियन, स्पेलिंग ठीक कर लेता हूं उसकी मैं, ठीक है, आपको जो है वो कंपेनियन सेल देखने मिलेगी आपको, ठीक है, या आपको एल्बुमिनस सेल देखने मिलेगी। याद रखिएगा आप, यदि सीव सेल है तो वहां पर एल्बुमिनस सेल होगी, सीव ट्यूब सेल है तो वहां पे कंपेनियन सेल होगी। फर्क इतना सा है कि कंपेनियन सेल जो होती है वो सीव ट्यूब सेल के न्यूक्लियस के रूप में काम करती है, यानी कंपेनियन सेल का न्यूक्लियस सीव ट्यूब सेल का मेंटेनेंस करता है, जबकि एल्बुमिनस सेल जो है वो ऐसा नहीं करती क्योंकि सीव सेल में उसका न्यूक्लियस होता है। ठीक है, क्लियर। तो ये हमने आपसे बात किया, ठीक। थोड़ा कंट्रोवर्शियल है ये चीज, लेकिन हमें दिमाग में रखना है हमको कि एल्बुमिनस सेल जो है वो जैसे सीव ट्यूब सेल से कंपेनियन सेल एसोसिएटेड है, उसी प्रकार जो है वो आ, जो सीव सेल है उससे एल्बुमिनस सेल जो है वो एसोसिएटेड होती है। फिर इसके अलावा फ्लोएम में क्या होता है, फ्लोएम पैरेन्काइमा होती है, फ्लोएम पैरेन्काइमा होती है। फ्लोएम पैरेन्काइमा मोनोकॉट में देखने आपको नहीं मिलेगी। और फ्लोएम में इसके अलावा क्या होता है, इसके अलावा फाइबर हमको देखने मिलता है। कि सीव ट्यूब सेल जो होती है they are the main cell जो कि जो है वो कंडक्शन में, फूड के कंडक्शन में रोल प्ले करती है। प्लांट्स के अंदर फूड का जो कंडक्शन होता है बेटा वो सुक्रोज के फॉर्म में होता है। बोले चले जा रहा हूं, बोले चले जा रहा हूं और आपको नींद आ रही है, तो नींद से जाग जाओ भाई, ठीक है, क्योंकि जरूरी है बेटा पढ़ना। ये रिवाइज नहीं करेंगे तो हमको तो वैसे ही बोर लगेगा चैप्टर ये, तो कैसे याद होगा, कैसे काम चलेगा, है ना। तो फूड का ट्रांसलोकेशन सुक्रोज के फॉर्म में होता है बेटा, और फूड के ट्रांसलोकेशन में जो है बोरॉन मिनरल आयन की बड़ी भूमिका होती है। जब पढ़ेंगे मिनरल न्यूट्रिशन तब बात करेंगे हम। फूड का स्टोरेज स्टार्च के फॉर्म में होता है बेटा, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए, तो फ्लोएम के बारे में क्या लिखा हमने, कहा कि ये फूड मटेरियल को ट्रांसपोर्ट करता है। जिम्नोस्पर्म में एल्बुमिनस सेल और सीव सेल देखने मिलती है। सीव ट्यूब एलिमेंट जो होते हैं वो लॉन्ग ट्यूब समान होते हैं। अब सीव ट्यूब सेल एलिमेंट की खास बात ये होती है बेटा, जिसे मैंने आपसे कहा ना कि सीव ट्यूब सेल में से एक सीव ट्यूब सेल है, ये एक सीव ट्यूब सेल है, ठीक है, कुछ ऐसा आप बोलोगे ऐसी जाइलम वैसे आया था, लेकिन फर्क है बेटा, यहां पर जो है वो परफोरेटेड वॉल, यहां पे आपको परफोरेटेड वॉल दिखेगी, यहां पे आपको ओपन ओपन एंड नहीं होंगे, यानी सीव ट्यूब सेल में ओपन एंड नहीं होते हैं, परफोरेटेड एंड वॉल के हम बोलते हैं परफोरेटेड एंड वॉल हमको देखने मिलती है, ठीक है ना, ठीक है। और ऐसे ही एक के ऊपर एक सेल जो है वो अपने आप को अरेंज करती है, परफोरेटेड एंड वॉल हमको यहां पर देखने मिलती है, कहां पे, सीव ट्यूब सेल में, ठीक है ना, क्लियर। इस एंड वॉल को क्या बोलते हैं, इसी को हम बोलते हैं सीव प्लेट बोलते हैं, इसी को हम सीव प्लेट कहते हैं, क्लियर है ना। अब देखो एनसीईआरटी में लिखा है कंपेनियन सेल के बारे में लिखा है, सिंपल पिट के थ्रू कंपेनियन सेल और ट्यूब सेल जो, जो है वो सिव ट्यूब सेल आपस में कनेक्टेड होती है। सिव ट्यूब सेल में जब भी फूड का ट्रांसलोकेशन करना होता है ना, तो वहां पर जो है वो प्रेशर ग्रेडियंट की रिक्वायरमेंट होती है। प्रेशर ग्रेडियंट का मतलब होता है कि सिव ट्यूब सेल के अंदर शुगर को जब इकट्ठा करते हैं तो शुगर के कारण सिव ट्यूब सेल का ऑस्मोटिक प्रेशर बढ़ता है, बाहर से वाटर को अंदर अंदर इंटर होता है, वाटर के कारण उसमें दबाव बढ़ता है और फिर फूड का बल्क फ्लो होता है, फूड जो तेजी से आगे फ्लो करता है। तो ये पूरा मैकेनिज्म हम प्लांट फिजियोलॉजी में देखेंगे, लेकिन अभी इतना समझ गए हम कि इस पूरी प्रोसेस में एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है और उस एनर्जी को प्रोवाइड करने का काम किसका होता है, वो काम होता है कंपेनियन सेल का काम होता है, ठीक है, ठीक, क्लियर। तो क्या लिखा है यहाँ पे देखो, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, the companion cells help in maintaining the pressure gradient in the sieve tube. याद रखना बेटा, लगता है कि ये फिजियोलॉजी का पॉइंट है पर एनाटॉमी के अंदर इन्होंने ये दे रखा है, दिमाग में रखना के फ्लोएम पेरेन्काइमा जो होती है वो भी, जो है वो, हाँ, हमने कहा आपसे कि लिविंग सेल होती है बेटा बेट के, ठीक। अब सिंपल सी बात बेटा एक यहाँ पे कि phloem, phloem parenchyma absent in most of the monocot में ये नहीं पाई जाती है। फ्लोएम फाइबर को हम बास्ट फाइबर कहते हैं और सबसे कमर्शियली इस्तेमाल किए जाने वाले बास्ट फाइबर क्या होते हैं? जूट होता है, हेम्प होता है और फ्लैक्स है के ये ऐसे फाइबर हैं जिनका व्यावसायिक रूप से बड़ा इंपॉर्टेंस है, जो फ्लोएम से मिलते हैं, बास्ट फाइबर होते हैं, ठीक है। शुरुआती फ्लोएम को हम प्रोटोफ्लोएम कहते हैं और मैच्योर फ्लोएम को क्या बोलते हैं हम? मेटाफ्लोएम कहते हैं, ठीक है, क्लियर। अब ये तो बात हो गई टिश्यू की के। अब जैसे हम क्या पढ़ते हैं, हम एनिमल से पढ़ते हैं कि सेल्स के मिलने पे टिश्यू बनता है, टिश्यू के मिलने पे ऑर्गन बनता है, ऑर्गन से ऑर्गन सिस्टम बनता है और ऑर्गेनिज्म बनता है। प्लांट में ऐसा बोलते हैं हम कि सेल्स के मिलने पे टिश्यू बनता है, टिश्यू के मिलने पे टिश्यू सिस्टम बनता है। पौधों में तीन काम बांट दिए हमने, कहा कि फंक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो एक तो प्रोटेक्शन का काम हो गया है, वो एपिडर्मिस का काम है, तो उसको एपिडर्मल टिश्यू सिस्टम बोल दिया हमने। दूसरा काम हो गया कंडक्शन का, जो फूड और वाटर का कंडक्शन है, मिनरल का कंडक्शन है, तो वो काम कर दिया वेस्कुलर टिश्यू सिस्टम बोल दिया उसको हमने, जाइलम फ्लोएम शामिल कर लिया हमने। तो एपिडर्मिस और जाइलम फ्लोएम, इन तीन चीज को हटा दो आप, प्लांट की एपिडर्मिस को हटा दो आप, जाइलम फ्लोएम को हटा दो आप, तो अब जो कुछ बचा वो ग्राउंड टिश्यू होता है, उसे हम ग्राउंड टिश्यू सिस्टम कहते हैं, ठीक है। तो फंक्शन कैसे, क्या हमने हमने कहा कि on the base of structure and function location के, ठीक है, तीन तरह के टिश्यू सिस्टम होते हैं, ठीक है। On the structure and location, याद रखते हैं structure and and function would also dependent on the location के, इनके स्ट्रक्चर और फंक्शन भी इनकी लोकेशन पर डिपेंड करते हैं। तो मैंने क्या कहा आपसे, सबसे बाहर तरफ क्या होगा, एपिडर्मल टिश्यू सिस्टम होगा यहाँ पर के। तो देखो बेटा, जो एपिडर्मिस होती है, जो प्लांट की जो एपिडर्मिस होती है, नंबर एक याद रखिएगा, इसके बीच में आपको इंटरसेलुलर स्पेस देखने नहीं मिलेगा, इंटरसेलुलर स्पेस देखने नहीं मिलेगा। कुछ ओपनिंग आपको एपिडर्मिस में देखने मिलेंगी जिनको हम स्टोमेटा कहते हैं, जिनको क्या बोलते हैं, स्टोमेटा कहते हैं। डायनामिक पोर होते हैं, उन्हें हम स्टोमेटा कहते हैं, और छेद को स्टोमा कहते हैं, और छेद को घेरने वाली सेल को हम गार्ड सेल कहते हैं, ठीक है। तो एपिडर्मल सेल में इन जनरल जो है क्या होता है, उनमें इंटरसेलुलर स्पेस नहीं होते हैं। एपिडर्मल सेल के आउटर फेस पे, बाहरी तल पर जो है वो एक वैक्स लाइक मटेरियल जमा होता है, इसे हम क्या बोलते हैं, क्यूटिन कहते हैं, और इसकी लेयर को हम क्यूटिकल कहते हैं। रूट की एपिडर्मिस में क्यूटिकल नहीं होता है और ऐसी एपिडर्मिस को हम एपिब्लेमा कहते हैं, ठीक है। एपिडर्मल रूट, एपिडर्मल जो जो सेल होती है उनसे कुछ उभार बाहर निकलते हैं। जब सिंगल सेल, सिंग, एक रूट की एपिडर्मल सेल से एक सिंगल सेल का उभार बाहर निकलता है, सिंगल सेल एक्सटेंशन बाहर तरफ निकलता है, वो रूट में देखने मिलता है, उसे हम रूट हेयर कहते हैं। तो रूट हेयर जो होता है वो एपिडर्मल सेल का सिंगल सेल इलोंगेशन होता है, ठीक है, उसे रूट हेयर कहते हैं। जबकि जबकि स्टेम के जो हेयर होते हैं उनको ट्राइकोम कहते हैं। रूट के रूट की एपिडर्मिस पर जो हेयर होते हैं उन्हें हम रूट हेयर कहते हैं, स्टेम की एपिडर्मिस पर जो हेयर होते हैं उन्हें हम ट्राइकोम कहते हैं। और एपिडर्मिस जो होती है वो बेसिकली प्रोटेक्टिव कवरिंग होती है बेटा, सुरक्षात्मक कवर होता है वो, ठीक है। क्या लिखा देखो इसमें, एपिडर्मिस आउटर मोस्ट लेयर है सबसे बाहर, लोकेशन की बात किया हमने, outer most layer primary body का, ठीक है। इलोंगेटेड कॉम्पैक्टली, लिखो कॉम्पैक्टली अरेंज का मतलब क्या है बेटा, छिपी हुई बात समझिए, कॉम्पैक्टली अरेंज का मतलब है कि बीच, इनके बीच में इंटरसेलुलर स्पेस आपको देखने नहीं मिलेगा, क्लियर। तो कॉम्पैक्टली अरेंज बोला इसको हमने, ठीक है। एपिडर्मल सेल पैरेन्काइमेटस होती है, उनमें स्मॉल अमाउंट साइटोप्लाज्म का होता है, सेल वॉल होती है, लार्ज वैक्यूल उनके अंदर होता है, बाहर वैक्सी लेयर होती है, क्यूटिकल बोलते हैं। स्टोमेटा डायनामिक पोर होते हैं जो हमको जो है वो लीफ, याद रखिए स्टोमेटा केवल लीफ पर नहीं होते हैं, वो स्टेम की सरफेस पे भी होते हैं, फ्रूट के ऊपर भी हमको ये देखने मिलते हैं, लेकिन बेसिकली सबसे बड़ी फ्रिक्वेंसी में स्टोमेटा जो होते हैं वो लीफ पर देखने मिलते हैं। तो हम क्या बोलते हैं उसको, बोलते हैं फोलियर स्टोमेटा बोलते हैं, ठीक है, क्लियर। स्टोमेटा क्या होते हैं, ये गैसेस एक्सचेंज में रोल प्ले करते हैं, ट्रांसपिरेशन में के। ट्रांसपिरेशन का मतलब क्या होता है बेटा, जब हम स्टोमेटा की बात करते हैं तो हमने क्या बोला, ये डायनामिक पोर होते हैं कि इसमें एक छेद होता है, इसे हम स्टोमा बोलते हैं, और इसे घेरने वाली क्या होती है इसमें, एंड ऐसे नहीं करते हम ऐसे लिखते हैं इसको, ठीक है, स्टोमा होता है इसमें, और स्टोमा के साथ क्या होता है बेटा इसमें, प्लस हमने कहा गार्ड सेल, गार्ड सेल हमको यहाँ पर देखने मिलती है, हम यहाँ पे गार्ड सेल, ठीक है, हम यहाँ पे गार्ड सेल जो है वो यहाँ पर देखने मिलती है, ठीक है, स्टोमा एंड गार्ड सेल के। तो मैंने क्या कहा आपसे, ये पोर है, ये पोर है और ये गार्ड सेल है, ठीक है। गार्ड सेल के बाहर भी कुछ स्पेशलाइज सेल पाई जाती है, इन्हें क्या बोलते हैं हम, सब्सिडरी सेल्स बोलते हैं, ठीक है। सब्सिडरी सेल जो होती है पोटेशियम आयन का स्टोर हाउस होते हैं। Potassium ion plays very important role in opening of stomata. तो ओपनिंग और क्लोजिंग ऑफ स्टोमेटा जो है वो, वो एक मैकेनिज्म है जो कि active potassium ion transport mechanism में आता है, जिसमें कि पोटेशियम मैलेट नाम का केमिकल बनता है जो गार्ड सेल के ऑस्मोटिक प्रेशर को बढ़ाता है, स्टोमेटा ओपन आता है। तो अभी हम फिजियोलॉजी में नहीं जा रहे हैं, पर हम एक बात दिमाग में डाल रहे हैं यहाँ पे कि गार्ड सेल से लगी हुई सेल जिनके पास पोटेशियम आयन बड़ी मात्रा में होता है उन्हें क्या बोलते हैं, क्योंकि क्वेश्चन एग्जामिनर कई बार क्लब करता है, उन्हें हम बोलते हैं सब्सिडरी सेल्स बोलते हैं। गार्ड सेल जो है उसकी इनर वॉल थिक होती है, आउटर वॉल थिन होती है। गार्ड सेल का शेप जो होता है वो स्टोमेटा की ओपनिंग में बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है वो, ठीक है, ठीक है। और याद रखिए मोनोकॉट में जो गार्ड सेल होती है वो डंबल शेप होती है, डाइकॉट में किडनी या बीन शेप होती है, ठीक है, क्लियर। फिर स्टोमेटा का जो एपर्चर है, गार्ड सेल है, सराउंडिंग सब्सिडरी सेल है, इसे मिला के हम स्टोमेटल एपरेटस कहते हैं। तो देख लेते हैं यहाँ पे ये हमें जो है इमेज में स्टोमेटल एपरेटस दिखाई पड़ रहे हैं। तो गार्ड सेल की इनर वॉल थिक होती है और, आ, आउटर वॉल थिन होती है। याद रखिएगा बिटवीन टू गार्ड सेल, दो गार्ड सेल के बीच में middle lamella is absent, exam का क्वेश्चन है, मिडिल लेमिला आपको देखने नहीं मिलेगी दो गार्ड सेल के बीच में, ठीक है। गार्ड सेल को घेरने वाली सेल्स को क्या बोलते हैं हम, सब्सिडरी सेल्स कहते हैं हम, ठीक है। अब रूट हेयर क्या होते हैं बेटा, ट्राइकोम क्या होते हैं, हम ऑलरेडी इसके बारे में हम बात कर चुके हैं, ठीक है, क्लियर।
फिर बात करते हैं ग्राउंड टिश्यू सिस्टम की बात करते हैं हम। तो ग्राउंड टिश्यू सिस्टम का मतलब क्या है, मैंने कहा ना कि प्लांट में से आप जो है वो एपिडर्मिस को हटा दीजिए, वेस्कुलर बंडल जाइलम फ्लोएम को हटा दीजिए, जो कुछ बचेगा वो ग्राउंड टिश्यू है। अब आप बोलोगे सर ये जो कुछ बचेगा वर्ड हमको समझ में नहीं आ रहा, हमको बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा जो कुछ बचेगा से क्या मतलब है। एक काम करते हैं कि आप और मैं मिलके जो है एक सिंपल सा जो है transverse section of dicot stem बनाते हैं, हम और आप मिलके। रेगुलर क्लास में भी बनाया हुआ है हमने, यहां भी बनाएंगे क्योंकि कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है बेटा इसके लिए, ठीक है। तो एक बार हम बना लेते हैं इसको, ठीक है। ऐसे शुरू करें इसको हम। हमने कहा कि देखो ये हमने कहा कि ये जो है क्या हो गया, ये हो गया बीचों बीच, यानी स्टेम के, डाइकॉट स्टेम के ठीक बीच में अभी हम, डाइकॉट स्टेम के ठीक बीच में अभी हम कहीं प्रेजेंट हैं, है ना, ठीक है। तो हमें यहाँ पे पैरेन्काइमा सेल्स का एक ग्रुप दिखाई पड़ रहा है, इसको हमने क्या बोला, पिथ बोला हमने, मेडुला बोला, इसको हमने क्या बोला, इसको हमने, आप सुनते हैं ना एक एक सेंटेंस जो मैं बोल रहा हूं ये एग्जाम में क्वेश्चन बनाकर पूछा गया है। The central portion dicot stem का ठीक बीच वाला हिस्सा पिथ या मेडुला कहलाता है। इसमें पैरेन्काइमा सेल्स होती हैं, इसमें फूड इकट्ठा होता है इन पैरेन्काइमा सेल्स में। तो ये पिथ जो होता है ये एक प्रकार से फूड का स्टोरेज करता है पैरेन्काइमा सेल्स के अंदर, स्टार्च के फॉर्म में होता है फूड इकट्ठा, ठीक है। इस सेल्स को घेरने वाला हमने कहा इनको, इनको चारों ओर से ऐसे जो है वो घेर रहा है ये, ठीक है। क्या घेर रहा है, ये है वेस्कुलर बंडल्स, ठीक है। हमने कहा कि इन्हें घेर रहा है वेस्कुलर बंडल, इनको घेर रहा है। अब ये जो वेस्कुलर बंडल है इनकी भी खास बात है, इनमें भी जाइलम और फ्लोएम, जाइलम अंदर की ओर है तो हमने क्या कहा, हमने कहा कि इसमें भी जो है हमने कहा ये वेस्कुलर बंडल है, तो हमने कहा कि इसमें इनके बीच में जाइलम और फ्लोएम, तो हमने ये बाउंड्री बना दिया। हमने कहा ये क्या, अब बाउंड्री किस चीज का इस पर भी बात करेंगे हम के। तो हमने क्या बोल दिया, हमने कहा कि सारे जाइलम, ठीक है, हमने कहा कि ये जाइलम एक्स लिख दिया हमने, फ्लोएम पी कर दिया हमने। जाइलम अंदर की ओर है, फ्लोएम बाहर की ओर है, और दोनों के बीच में क्या है, दोनों के बीच में हम एक काम करते हैं, एक सबसे अच्छा तरीका है कि इसमें से हम क्या करते हैं, इसको हम मैग्नीफाई करके यहां देख लेते हैं, ठीक है, यहां मैग्नीफाई कर लेते हैं, ठीक है, यहां हमने मैग्नीफाई कर लिया, समझने के पॉइंट ऑफ व्यू से इसको हमने यहां पर मैग्नीफाई कर लिया, ठीक है। अंदर की तरफ क्या है, अंदर की तरफ है जाइलम, बाहर है फ्लोएम, और दोनों के बीच में ये पट्टी है, ये है फैसिकुलर कैम्बियम। ये इस डायग्राम याद रखिएगा बेटा, ठीक है ना, काम आएगा अभी, ठीक है। तो मैंने क्या कहा, बिल्कुल जाइलम अंदर की ओर है, फ्लोएम बाहर की ओर है, दोनों के बीच में फैसिकुलर कैम्बियम की पट्टी हमको दिखाई पड़ रही है। ऐसा तो पित्त को चारों ओर से घेरने वाला क्या है, वेस्कुलर बंडल ने पित्त को चारों ओर से घेर रखा है। ये वेस्कुलर बंडल अपने आप को रिंग के फॉर्म में अरेंज किए हुए हैं, एक वले के फॉर्म में, गोले में अरेंज किए हुए अपने आप को, ठीक है। अब इन वेस्कुलर बंडल्स के बीच से जो पित्त है उसकी पित्त की सेल्स का एक्सटेंशन दिखाई पड़ रहा है हमें। हमें क्या दिखाई पड़ रहा है? हमें किरणों के समान, रेज के समान हमें जो है वो पिथ की सेल दिखाई पड़ रही है, जिसको क्या बोला हमने? पिथ रे सेल बोला हमने। हम लेबलिंग बाद में करेंगे, अभी हमने कहा कि अब कोई पूछता आपसे कि डाइकॉट स्टेम में वेस्कुलर बंडल रिंग के फॉर्म अरेंज होते हैं, दो दो वेस्कुलर बंडल को कौन सेपरेट करता है अलग अलग? दो वेस्कुलर बंडल को अलग अलग करता है पिथ रे सेल्स। मेडुलरी रे बोलते हैं, क्या बोलते हैं? मेडुला बोलते हैं पिथ को, तो इनको मेडुलरी रे बोलते हैं, पिथ बोलते हैं तो पिथ रे बोलते हैं इनको हम, ठीक है ना, ठीक है। तो पिथ को चारों ओर से वेस्कुलर बंडल ने घेरा, दो वेस्कुलर बंडल को अलग अलग किया पिथ रे सेल्स ने। अब इसके बाद, इसके बाद हम आते हैं, क्या देखते हैं हम? हम देखते हैं कि इसके बाद हमें जो है वो कुछ स्पेसिफिक सेल्स हमें देखने मिलती है यहाँ पे ऐसी, ठीक है। हमने ऐसा लेयर बना दिया, ठीक है। हम एक सिंपल सा रफ सा डायग्राम बना रहे हैं ताकि हमें एक प्रकार से याद रहे कि हम, हमें प्लांट एनाटॉमी में किस तरह के टिश्यू हमको यहाँ पर देखने मिलते हैं, किस प्रकार का जो है वो डाइकॉट स्टेम के अंदर का अरेंजमेंट होता है। यदि डाइकॉट स्टेम का आपको ट्रांसवर्स सेक्शन समझ में आ गया तो कई सारे क्वेश्चंस के बेटा आप आंसर कर लेंगे एनाटॉमी में, ठीक है ना, क्लियर। ये क्या है? ये है पेरिसाइकल सेल्स। ये क्या है? ये पेरिसाइकल लेयर होती है, यानी चारों ओर से पूरा घेरा हुआ है। अब इसके बाहर क्या है? इसके बाहर हमने कहा, इसके बाहर हम गए तो हमने क्या देखा? हमने देखा कि यहां पर हमको एक एक single cell, single row of cell दिखाई पड़ रहा है। सेल्स का हमें एक सिंगल रो दिखाई पड़ रहा है और ये बड़ी स्पेशल टाइप की सेल्स हैं ये, ठीक है। कॉम्पैक्टली अरेंज सेल्स हैं जिन्होंने इस पूरे सेंट्रल सिलेंड्रिकल पार्ट को घेरा हुआ है, ठीक है। ये दिखाई पड़े, ठीक है। ये है एंडोडर्मिस। क्या है ये? एंडोडर्मिस है। चलो इसके बाहर आए तो क्या दिखाई पड़ा हमें? इसके बाहर आए तो हमें कुछ लूजली अरेंज, हमें कुछ लूजली अरेंज सेल्स दिखाई पड़ी यहाँ पे, जिनके बीच में इंटरसेलुलर स्पेस हमको दिखाई दे रहे हैं। लूजली अरेंज सेल्स हैं, इसमें फूड भी इकट्ठा है इनके पास में, और इनके पास जो है वो कुछ इंटरसेलुलर स्पेस भी हमको यहाँ पर दिखाई पड़ रहे हैं, ठीक है। अब ये क्या है? ये है जनरल कॉर्टेक्स। इसके बाहर आए तो क्या दिखाई पड़ा हमें? इसके बाहर आए तो हमें दिखाई पड़ा यहां पर सेल्स की एक रो और दिखाई पड़ी हमें। ये डिफरेंट है अंदर वाली रो से, ठीक है। मैं अलग-अलग कलर का इस्तेमाल कर रहा हूं ताकि याद रहे इसमें, ठीक है। कलर का कनेक्शन, हाइपोडर्मिस हर बार जो है वो हरी नहीं होती है, कि कुछ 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 प्लांट में हाइपोडर्मिस जो है वो हरी होती, ग्रीन हो सकती है, ठीक है। तो ये क्या किया हमने, हमने ये बनाया हाइपोडर्मिस को बनाया हमने यहाँ पे, ठीक है। ये हमने हाइपोडर्मिस को यहां पर बनाया यहाँ पे, ठीक है।
और इसके बाहर आए यहां पे हम, तो अब हमें क्या दिखाई पड़ा, इसके बाहर हम आए तो हमें दिखाई पड़ा यहां पर एपिडर्मिस। कॉम्पैक्टली अरेंज सेल्स होती हैं इसमें, ये हमको दिखाई पड़ रही है। सिंगल रो होगी सेल का, यूनिसीरिएट एपिडर्मिस बोलेंगे। कई मल्टीपल लेयर होगी तो मल्टी सीरिएट एपिडर्मिस बोलेंगे बेटा इसको हम, है ना, ठीक है, पढ़ा ना रेगुलर क्लास में हमने इसको। चलिए अब ये हो गया है डाइकॉट स्टेम का ट्रांसवर्स सेक्शन, ठीक है। अब इसमें देखो बेटा हम लेवलिंग करें, एक एक करके लेवलिंग करें इसमें। सबसे पहले हमने क्या बोला, हमने कहा एपिडर्मिस, ठीक है। ये पूरी एपिडर्मिस ने क्या बनाया हुआ है, एपिडर्मल टिश्यू सिस्टम को बनाया हुआ है, ठीक है। फिर क्या देखा हमने, हमने क्या किया, हमने समझने के लिए यहां पे जो है वो इसको, इसको यहां पर हमने मैग्नीफाई करके आपको दिखाया हमने कि देखो इसको ये क्या है, हमने इसको मैग्नीफाई करके आपको दिखाया हुआ है यहाँ पे, ठीक है, है ना। ये मैग्नीफाई किया इसको हमने, ये क्या है, वैस्कुलर बंडल, जाइलम, फ्लोएम, बीच में फैसिकुलर कैम्बियम दिखाई दे रहा है आपको उठ के, ठीक है ना। फिर तो इसने क्या बना लिया, इसने बना दिया वैस्कुलर टिश्यू सिस्टम को बना लिया इसने के, ठीक। अब ग्राउंड टिश्यू पे आते हैं हम, बात करते हैं यहाँ पे हम। तो क्या देखा बेटा हमने, हमने कहा बीचों बीच, बीचों बीच जो दिखाई पड़ रहा है ये हो गया पिथ, ठीक है। दो वैस्कुलर बंडल के बीच से जो निकाल निकल रहा है वो क्या हो गया, पिथरे हो गया वो, ठीक है। वो क्या हो गया, वो पिथरे हो गया वो, ठीक है। फिर ये जो लेयर दिखाई पड़ रही है आपको, जो वैस्कुलर बंडल पिथरे को घेर रहे उससे, वो क्या हो गई, ये, ये लेयर हो गई पेरी साइकिल, पेरीसाइकिल बोला इसको हमने के। इसके बाहर क्या दिखाई पड़ा हमें, ये मैं हट जाऊंगा बेटा, चिंता मत कीजिए, एंडोडर्मिस। इसके बाहर ये क्या है, जनरल कॉर्टेक्स, ठीक है। फिर उसके बाहर क्या दिखाई पड़ रहा है हमें, ये हाइपोडर्मिस, ठीक है ना। देखिए ना, हट गया मैं। अब एक बार डायग्राम को जरा ध्यान से देख लीजिए आप।
एक बार डायग्राम को ध्यान से देख लीजिए इसमें, ठीक है ना, क्लियर, ठीक है बेटा, है ना। तो देखो, तो अब ध्यान रखना, कुछ क्वेश्चन के उत्तर यहां पे मिलते हैं हमें। एंडोडर्मिस, जनरल कॉर्टेक्स और हाइपोडर्मिस तीनों को मिला के हम बोलते हैं कॉर्टेक्स। तो कॉर्टेक्स की आउटर मोस्ट लेयर क्या होती है? हाइपोडर्मिस होती है। हाइपोडर्मिस जो है डाइकॉट स्टेम में कोलेनकाइमा से बनी होती है और मोनोकॉट स्टेम में स्क्लेरेन्काइमा से बनी होती है। जनरल कॉर्टेक्स दोनों में जो है क्या होता है, जनरल कॉर्टेक्स जो होता है वो बना होता है किससे? पेरेन्काइमा से बना होता है। एंडोडर्मिस जो है मॉडिफाइड पेरेन्काइमा सेल होती है। एंडोडर्मिस के अंदर आपको जो है वो जो है एंडोडर्मिस के अंदर आपको एक जो है वो सुबेरिन की पट्टी देखने मिलती है सेल में, इसको हम क्या बोलते हैं? कैस्परन स्ट्रिप कहते हैं। कैस्परन स्ट्रिप जो है उसके कारण एंडोडर्मिस से वाटर इजीली आर पार नहीं निकल सकता है, तो एंडोडर्मिस सेल जो होती है वो वाटर टाइट जैकेट के समान काम करती है, ठीक है। अब ध्यान से बात सुनना, the central cylindrical part of the stem, ध्यान से बात सुनिएगा के तने का केंद्रीय गोला का गोला का जो है वो गोलाकार भाग है, हम बोलते हैं केंद्रीय बेलनाकार भाग तने का, जो कि एंडोडर्मिस से घिरा होता है। The central cylindrical part of the stem which is surrounded by the endodermis, तने का केंद्रीय बेलनाकार भाग जो कि एंडोडर्मिस से घिरा होता है उसे हम स्टील कहते हैं। क्या बोलते हैं उसे? हम स्टील कहते हैं। उसके लिए हम स्टील वर्ड यूज करते हैं। अब बताओ मेरे को, आप सोचो और बताओ कि स्टील में आप किस किस को शामिल करोगे, स्टील में क्या-क्या शामिल होगा बताइए आपकी स्टील में क्या-क्या शामिल होगा। स्टील में शामिल होगा बेटा पिथ, पिथरे, वैस्कुलर बंडल और पेरिसाइकल। पिथ क्या-क्या शामिल होगा स्टील के अंदर? पिथ हो गया, पिथरे हो गया, वैस्कुलर बंडल हो गए और पेरिसाइकल हो गया, ठीक है। तो स्टील, पेरिसाइकल, ठीक है ना, ये हो गया स्टील के। तो अब बताइए मेरे को कि स्टील को घेरने वाली सबसे अंदर वाली, स्टील को घेरने वाली लेयर का नाम क्या है? एंडोडर्मिस के। स्टील के अंदर यानी इंट्रा, जब मैं बोलता हूं इंट्रा स्टीलर बोलता हूं मतलब स्टील क्षेत्र के अंदर, और अब एक्स्ट्रा स्टीलर बोलता हूं स्टील से बाहर। भाई स्टील से बाहर क्या है? स्टील से बाहर तो एंडोडर्मिस है, जनरल कॉर्टेक्स है, हाइपोडर्मिस है और एपिडर्मिस है। स्टील के अंदर क्या है? पेरिसाइकल है, वैस्कुलर बंडल है, पिथ और पिथरे है। तो ये चीजें दिमाग में रहना चाहिए, ये चीजें दिमाग के अंदर रहना चाहिए, है ना बेटा, ठीक है। तो ये जो ट्रांसवर्स सेक्शन है ना, that is very very important, ठीक है। अभी किसी ने मुझसे कहा सर एक वीडियो बनाओ, किस चीज पे वीडियो बनाओ, 90 डेज में नीट कैसे निकालें। किसी ने बोला सर 100 डेज काउंटडाउन वीडियो बनाओ, टाइटल भेजते मेरे को, रिकमेंडेशन। तुम जिंदगी भर यही करते रहना, तुम जिंदगी भर यही करते रहना कि, कि अपने एजुकेटर्स को बोलते रहना कि 90 दिन में कैसे नीट निकालें, 60 दिन में कैसे नीट निकालें, 100 दिन में कैसे नीट निकालें, 2 दिन में कैसे नीट निकालें, 1 घंटे में कैसे नीट निकालें और एग्जाम के ठीक पहले कैसे नीट निकालें, ये सब ब-, ब-, की स्ट्रेटेजी, प्लानिंग है ना, टाइम टेबल। अब भैया देखो सुबह सुबह आके जो है मतलब मैं आ, आ जाऊं आके बोलूं आपसे चलिए लेट्स डिस्कस कैसे आप जो है वो ड्रॉपर से टॉपर बन सकते हैं 100 दिन में। अरे पढ़ने के अलावा क्या तरीका बता दो मेरे को भाई, पढ़ने के अलावा क्या तरीका है? मतलब बाकी सारे लोग जो है वो मतलब समझ रहे हैं ना, वो कौन है? <laughs> मतलब बाकी सारे लोग बेवकूफ है जो पढ़ रहे हैं, साल भर से मेहनत कर रहे हैं। अब आप बोलोगे 100 दिन 90 दिन, अरे कर क्या रहे तब तक? अब तक क्या कर रहे थे? भजिए तल रहे थे, क्या कर रहे थे अब तक, है ना? जो 90 दिन 100 दिन के प्लानिंग की बात करते हो, क्यों बात करते हो ऐसी? रिवीजन की बात करो। हाँ आप बोलो सर रिवीजन के लिए कुछ बना दो, बिल्कुल बनाऊंगा मैं। आप बोलो सर रिवीजन की प्लानिंग करते हैं सर, बहुत अच्छा बेटा, हम मेहनत करेंगे, हम रिवाइज करेंगे, अच्छी बात बोलो ना। अब क्या 90 दिन में नीट, हलवा समझ रखा है नीट को कि वो आता ना आजकल वो एमटीआर का बना बनाया खाना आता है कि गरम करो, माइक्रोवेव में डालो, खोल, खोल के खा लो, दाल मखनी। पूछा भाई क्या बनाया आपने? जस्ट 2 मिनट्स दाल मखनी, गए पैकेट गरम किया, खोल के लाके दे दिया। अब नीट ऐसा थोड़ी ना है भाई, नीट के लिए तो आपको फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी पढ़ना पड़ेगा, क्वेश्चंस लगाने पड़ेंगे, एग्जाम में कंपटीशन फेस करना पड़ेगा। इतना हलवा होता तो हर कोई नीट निकाल के नहीं बैठा होता। तो थोड़ा सा देखो, मैं बहुत बुरा बोलता हूं कई बार, ठीक है, डांट देता हूं कई बार मैं, लेकिन यकीन मानिए ईश्वर जानता है मैं आपका बुरा नहीं चाहता बेटा, मैं चाहता हूं रियलिटी को फेस नहीं करेंगे तो कैसे काम चलेगा बेटा। सच्चाई तो यही है ना कि मेहनत नहीं करेंगे तो कैसे एग्जाम निकलेगा। हर जगह तुमको सुविधा चाहिए, अब 90 दिन चाहिए तुमको सुविधा, पूरा साल पड़ा था तब सुविधा, तब नहीं, अभी तुमको चाहिए प्लानिंग मेरे से 90 दिन का। मैं कोई जादूगर हूं, कौन हूं मैं? मैं सिर्फ टीचर हूं सिर्फ, और जो बाकी लोग जो बना रहे हैं प्लानिंग ना, वो भी टीचर ही हैं। वो प्लानिंग भी बना रहे हैं और तुमको भी बना रहे हैं, वो प्लानिंग भी बना रहे हैं, तुमको भी बना रहे हैं और चैनल का व्यू भी बना रहे हैं, ठीक है। हम तो भैया अनपॉपुलर आदमी है कि डांटते रहते हैं सर पूरे समय कि पढ़ लो, क्योंकि बेटा तुमको रियलाइज हो गई ये चीज कि जो समय हम प्लान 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 में निकाल रहे थे ना, उतने समय हम कुछ एजुकेशन कंटेंट पढ़ लेते हैं ना तो काम आता, ठीक है। चलो, है ना, मेरी बात को दिल, दिल में बुरा मत मानना, मेरी बात का सोचना बेटा सच्चे, अ, मन से कि जो मैं कह रहा हूं वो सच है कि नहीं है वो, है ना। तो इसलिए एफर्ट करो, प्रयास करो, कि शॉर्टकट मत ढूंढो, मेहनत तो करनी पड़ेगी बेटा एग्जाम निकालने के लिए। चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं इसमें हम, है ना। अब देखो क्या लिखा इसमें, ग्राउंड टिश्यू में बताया उसमें कि ग्राउंड, अब ग्राउंड टिश्यू क्या होता है? अरे हटा दो एपिडर्मिस को, वेस्कुलर बंडल को, जो बचेगा वो ग्राउंड टिश्यू। मैं बोलूं बताओ, बताओ ग्राउंड टिश्यू में क्या क्या शामिल है, आप बोलोगे पिथ, पिथ रे, वेस्कुलर बंडल हटा दिया हमने वेस्कुलर टिश्यू में, ठीक है, पिथ हो गया, पिथरे हो गया, पेरिसाइकल हो गया, ठीक है, एंडोडर्मिस हो गया, जनरल कॉर्टेक्स हो गया, हाइपोडर्मिस हो गया, ये ग्राउंड टिश्यू में आ गया। एपिडर्मिस छोड़ दो, वेस्कुलर बंडल छोड़ दो, बाकी सब कुछ किसमें आ गया, ग्राउंड टिश्यू में आ गया, ठीक है, क्लियर। अब देखो वेस्कुलर सिस्टम की बात करते हैं हम, तो वेस्कुलर सिस्टम में क्या होता है बेटा, याद रखिए कि R for root and R for radial, ठीक है, R for root, R for radial, ठीक है।
ठीक है, R for root, R for radial, मतलब इसमें जाइलम और फ्लोएम अलग-अलग समूह में होंगे। तो ये है रेडियल वेस्कुलर बंडल है जो रूट में आपको देखने मिलेगा। जाइलम और फ्लोएम अलग-अलग पैचेस में देखने मिलेंगे आपको बेटा, ठीक है। और जाइलम अंदर की तरफ होगा और फ्लोएम जो है बाहर की तरफ होगा। और यहां पर जो वेस्कुलर कैम्बियम रिंग बनेगा वो पूरी तरीके से सेकेंडरी ओरिजिन का होगा। तो चाहे डाइकॉट की रूट हो चाहे वो जिम्नोस्पर्म की रूट हो, याद रखिए मोनोकॉट की रूट में सेकेंडरी ग्रोथ नहीं होती, मोनोकॉट के स्टेम में सेकेंडरी ग्रोथ नहीं होती है, ठीक है। तो यहां पर जो, आ, वेस्कुलर, जो वेस्कुलर बंडल है उसमें आप देखेंगे कि जाइलम और फ्लोएम अलग-अलग रेडियस पर होंगे, इसलिए रेडियल वेस्कुलर बंडल कहते हैं, रूट में देखने मिलेगा हमको, ठीक है ना। फिर जो मोनोकॉट स्टेम है, जो मोनोकॉट स्टेम है, ठीक है, जो लीव्स होती हैं, चाहे वो लीफ होती है डाइकॉट की लीफ हो या मोनोकॉट की लीफ हो, उसमें आपको क्या देखने मिलेगा, फ्लोएम बाहर की ओर जाइलम अंदर की ओर देखने मिलेगा। ये होता है कॉन्जाइंट कोलेटरल क्लोज टाइप, ये होता है एक ही रेडियस पर जाइलम और फ्लोएम जो एक पैच में प्रेजेंट होंगे, फ्लोएम बाहर की ओर जाइलम अंदर की ओर, इसे बोलते हैं conjoint collateral close type vascular bundle कहते हैं। क्लोज का मतलब है कि इनमें कैम्बियम की पट्टी नहीं है। क्लोज का मतलब यह है कि they are close for the growth, इनमें वृद्धि के लिए जो है वो कोई व्यवस्था नहीं है। लेकिन जब हम कहते हैं conjoint collateral open type, open type का मतलब है कि इसमें they are open for the growth, वृद्धि की संभावनाएं हैं इसमें, क्योंकि इसमें फेसिकुलर कैम्बियम प्रेजेंट होता है। ये क्या है, ये आपको डाइकॉट स्टेम में और जिम्नोस्पर्म के स्टेम में आपको ये देखने मिलेगा। डाइकॉट स्टेम और जिम्नोस्पर्म के स्टेम में आपको ये देखने मिलेगा conjoint collateral open type vascular bundle. याद रखिए लीफ में क्या होता है, लीफ में जो है वो क्लोज टाइप होता है, ठीक है ना, क्लियर। कैम्बियम, और ऐसा कैम्बियम कहलाता है इंट्राफेसिकुलर कैम्बियम कहलाता है, और उसको हम जो है वो फेसिकुलर, केवल फेसिकुलर कैम्बियम ही कहते हैं। इंटर मतलब दो के बीच में, इंट्रा मतलब अंदर, ठीक है, क्लियर। तो अब देखो ये सब NCERT में लिखा हुआ है बेटा ना, वेस्कुलर बंडल की बात करें, रेडियल वेस्कुलर बंडल रूट, आप छोटे छोटे पॉइंट लिखते जाइएगा बेटा, ठीक है। रेडियल वेस्कुलर बंडल जो है, मैंने क्या कहा आपसे, मैंने कहा आपसे कि वेस्कुलर बंडल्स रेडियल कहां होता है, रूट में होता है, ठीक है। Conjoint, conjoint collateral close type monocot stem में होता है, मोनोकॉट के स्टेम में होता है, लीफ में, डाइकॉट और मोनोकॉट की लीफ के अंदर होता है, ठीक है। फिर कॉन्जॉइंट कोलेटरल ओपन टाइप कहां होता है, ये डाइकॉट स्टेम में हमको ये देखने मिलता है, ठीक है। फिर concentric vascular bundle, concentric vascular bundle ऐसे होते हैं जिनमें कि या तो जाइलम फ्लोएम को घेरता है या फ्लोएम जाइलम को घेरता है। कॉन्सेंट्रिक वेस्कुलर बंडल में आपको पिथ देखने नहीं मिलती है, लोअर वेस्कुलर प्लांट में हमको कॉन्सेंट्रिक वेस्कुलर बंडल देखने मिलते हैं, क्लियर, ठीक है।
अब डाइकॉट रूट को आप देखें ध्यान से, देखिए डाइकॉट की रूट के याद रखना बेटा कि अब जो पिथ है, पिथ के ऊपर जो है वो कुछ क्वेश्चन आते हैं। पिथ, वेल डेवलप्ड पिथ कहां देखने मिलेगा? आप सुनो क्वेश्चन के, क्वेश्चन पे बात करें। वेल डेवलप्ड पिथ हमको डाइकॉट के स्टेम में और मोनोकॉट की रूट में देखने मिलेगा। नोट कर लो इसको। वेल डेवलप्ड पिथ देखने मिलेगा हमें डाइकॉट स्टेम में, मोनोकॉट की रूट में। रिड्यूस्ड पिथ, कम पिथ कहां देखने मिलेगा हमें? डाइकॉट की रूट में देखने मिलेगा। और पिथ कहां एब्सेंट होगा? मोनोकॉट के स्टेम में। मोनोकॉट के स्टेम में वेस्कुलर बंडल पूरे बिखरे हुए होते हैं, वो रिंग में अपने आप को अरेंज नहीं करते हैं, बिखरे हुए स्कैटर्ड वेस्कुलर बंडल देखने मिलते हैं, तो वहां पर पिथ के ऐसी कोई चीज हमको नहीं दिखाई पड़ती है, ठीक है ना, क्लियर। मोनोकॉट स्टेम की बात कर रहे हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए रूट हेयर है, outer most layer root, root, root में क्या दिखाई पड़ा आपको? मैंने कहा ना रूट में रूट हेयर होगा बेटा, और रूट की एपिडर्मिस में चूंकि जो है क्यूटिकल जमा नहीं होता है, और ऐसी एपिडर्मिस में क्यूटिकल नहीं होता, उसे क्या होता है, उसे हम इपीब्लेमा कहते हैं उसको हम, ठीक है। फिर देखिए अब देखो वो सारी बातें कि कॉर्टेक्स कैसा होता है, अंदर एंडोडर्मिस होती है, एंडोडर्मिस में कैस्पर स्ट्रिप होती है जो वाटर टाइट जैकेट के समान काम करती है। और होता क्या है कि एंडोडर्मिस में से आपने देखा होगा एक डैम होता है, डैम में कुछ पॉइंट होते हैं जहां से कि पानी को बाहर निकाल सकते हैं। ऐसी एंडोडर्मिस में कुछ सेल ऐसी होती है जिनसे वाटर को हम बाहर निकाल सकते हैं, उन्हें हम पैसेज सेल कहते हैं। तो passage cells present in the endodermis of root, root के एपिडर्मिस में पैसेज सेल हमको देखने मिलती है, ठीक है ना, क्लियर। और जाइलम और फ्लोएम के बीच में भी कुछ, कुछ ऐसी पेरेन्काइमा सेल होती है जो कनेक्शन को एस्टेब्लिश करती है, उन्हें हम कनेक्टिव टिश्यू बोलते हैं, कनेक्टिव टिश्यू सेल्स बोलते हैं उनको हम, ठीक है ना बेटा, क्लियर। अब स्टील क्या होता है हम ऑलरेडी ये देख चुके हैं। अब ये जो इमेजेस है ना बेटा, ये लेवलिंग है ना, लेवलिंग इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। तो वर्कबुक आपके पास जो है ना उसकी लेवलिंग जरूर कर लीजिएगा एक बार आप ध्यान से, क्लियर। मोनोकॉट रूट और डाइकॉट रूट में एनाटॉमी में सिमिलरिटी होती है बेटा, याद रखिएगा। मोनोकॉट रूट में डाइकॉट रूट की तुलना में पिथ जो है वो अधिक डेवलप होता है, अधिक हमको लार्ज पिथ और वेल डेवलप पिथ हमको देखने मिलता है, और यही एग्जाम का क्वेश्चन है कि तो मोनोकॉट रूट में डाइकॉट रूट की तुलना में पिथ हमको अधिक डेवलप देखने मिलता है, क्लियर, ठीक है। अब इंटरेस्टिंग बात यह भी है बेटा, डाइकॉट और मोनोकॉट रूट में हम बात करेंगे कि डाइकॉट रूट में जो वेस्कुलर बंडल की संख्या है वो दो से छह है। डाइकॉट, डाइकॉट रूट में वेस्कुलर बंडल की संख्या होती है दो से छह, डाइकॉट रूट में वेस्कुलर बंडल की संख्या होती है दो से छह, डायार्क टू हेक्सार्क, ठीक है। जबकि मोनोकॉट की रूट में कई सारे वेस्कुलर बंडल देखने मिलते हैं, पॉलीआर्क कंडीशन देखने मिलती है मोनोकॉट रूट में, ठीक है। तो कोई बोलता है आपसे कि मुझे, मेरे पास एक प्लांट पार्ट है, कोई कहता है मेरे पास एक प्लांट पार्ट है, उसमें तीन रेडियल वेस्कुलर, उसमें तीन रेडियल वेस्कुलर बंडल दिखाई पड़ रहे हैं, तो वो कौन सा पार्ट है? आपने कहा रेडियल है बॉस तो ये रूट है, और तीन है मतलब दो से छह के बीच में डाइकॉट रूट है, और तीन यदि छह से अधिक होते तो हम मोनोकॉट रूट बोलते उसको, ठीक है, क्लियर। तो इमेज को बेटा लेवलिंग याद रखिएगा। फिर डाइकॉट स्टेम का पूरा का पूरा हमने ट्रांसवर्स सेक्शन ऑलरेडी देखा हुआ भी है, हमने वही सारी बातें इसके अंदर लिखी हुई बेटा। पिथ क्या होता है, पेरिसाइकिल क्या होता है, ठीक है, याद रखिएगा आप कि रूट में रूट में जो पेरिसाइकल जो होती है वो लेटरल रूट को प्रोड्यूस करती है। रूट में जो ब्रांच निकलती है, रूट में जो ब्रांचिंग होती है ना, वो अंदर के टिश्यू से के अंदर से जो सेल डिवाइड करती बाहर निकलती है उससे ब्रांचिंग होती है। तो रूट में जो लेटरल रूट है उसकी जो ब्रांचिंग, उसका बनना, जो लेटरल रूट का बनना एंडोजीनस ओरिजिन का होता है, अंतर्जात उत्पत्ति का होता है और उसमें पेरिसाइकल रोल, रोल प्ले करती है। जबकि स्टेम में एक्सोजेनस ओरिजिन का होता है, ठीक है। एक्सेल वर्ड जो होती है वही स्टेम की ब्रांच के रूप में डेवलप हो सकती है, ठीक है। तो रूट में पेरिसाइकल लेटरल रूट को प्रोड्यूस करती है, ये बड़ा कॉमन क्वेश्चन है, याद रखिएगा आप, ठीक है। इसके अलावा रूट में जो है कॉर्क कैम्बियम, रूट में जो है वो, पेरिसाइकल जो होती है वो कॉर्क कैम्बियम को बनाने में भी रोल प्ले करती है, ठीक है। जो है वो वेस्कुलर कैम्बियम को बनाने में भी रोल प्ले करती है वो, ठीक है, ठीक। तो वेस्कुलर कैम्बियम जो है वो, अ, पैरेन्काइमा सेल से बनता है, कई बार कॉर्क कैम्बियम, यानी डिपेंड करता है। ये बड़ा एक्सेप्शनल एक्चुअली यहाँ पे कि कई, कई पौधों में आपको वेरिएशन देखने मिलेगा यहाँ पे, ठीक है। तो अभी इतना याद रखना है हमको यहाँ पे कि रूट में जो है लेटरल रूट की जो ओरिजिन होता है वो किससे होता है, वो, वो पेरिसाइकल से होता है, वो इसमें कोई अपवाद नहीं है, ठीक है। फिर आप देखिए डाइकॉट और मोनोकॉट स्टेम का यहाँ पे, तो देखिए आप कि डाइकॉट स्टेम में बाकायदा वेस्कुलर बंडल आपको रिंग के फॉर्म में अरेंज दिखाई पड़ रहा है, वेल डेवलप्ड पिथ दिखाई पड़ रहा है, जबकि मोनोकॉट स्टेम में जो है वेस्कुलर बंडल जो है वो क्या है, वो पूरे के पूरे ग्राउंड टिश्यू में स्कैटर्ड हमको दिखाई पड़ रहा है यहाँ पे हमें, ठीक है, क्लियर। मोनोकॉट स्टेम में हमको एक बात ध्यान रखना है, मोनोकॉट स्टेम में फ्लोएम पेरेन्काइमा जो है वो नहीं होती है बेटा, वेस्कुलर बंडल जो है वो बिखरे हुए होते हैं और they are surrounded by sclerenchymatous bundle sheath, ये स्क्लेरेन्काइमेटस बंडल शीथ से घिरे होते हैं। जो मोनोकॉट स्टेम में जो वेस्कुलर बंडल होते हैं वो स्क्लेरेन्काइमेटस बंडल शीथ से जो है वो घिरे होते हैं, ये हमको बेटा याद रखना है, ठीक है। वेस्कुलर बंडल कैसे होते हैं, कॉन्जाइंट कोलेटरल क्लोज टाइप होते हैं, ठीक है। वेस्कुलर बंडल में वाटर कंटेनिंग कैविटी देखने मिलती है और इन कैविटी को हम बोलते हैं प्रोटोजाइलम लैक्यूना बोलते हैं। ये कैविटी सेल्स के मरने के कारण, यानी प्रोटोजाइलम सेल्स के मरने के कारण बनती है, तो इसे प्रोटोजाइलम लैक्यूना कहते हैं। ठीक है। लाइसोजेनस कैविटी होती है, सेल्स के मरने पर बनती है, ये मैंने रेगुलर क्लास में बताया हुआ है, ठीक है। फिर डाइकॉट और मोनोकॉट की यदि हम लीफ की बात करें हम, तो हम क्या पाते हैं बेटा, हम पाते हैं कि डाइकॉट और मोनोकॉट की लीफ में भी फर्क है। डाइकॉट की लीफ में जो है डॉर्सी वेंट्रल लीफ होती है, डॉर्सल और वेंट्रल सरफेस में आपको मीसोफिल में अंतर देखने मिलता है। डॉर्सल सरफेस जो होती है उसमें जो मीसोफिल होती है वो मीसोफिल जो है वो कॉम्पैक्टली अरेंज सेल से बनी होती है, उसे पैलिसेड पेरेन्काइमा कहते हैं। वेंट्रल सरफेस पर जो, जो मीसोफिल होती है वो लूजली अरेंज सेल से बनी होती है, स्पॉन्जी पेरेन्काइमा कहते हैं। तो पेरेन्काइमा या लीफ मीसोफिल का डिफरेंशिएशन हमको डाइकॉट की लीफ में देखने मिलता है। पेरिफेरल जो ऊपर तरफ प्रेजेंट है, जो डॉर्सल सरफेस पर है वो पैलिसेड पेरेन्काइमा है, जो नीचे प्रेजेंट है वो स्पॉन्जी पेरेन्काइमा होती है बेटा, ठीक है, याद रखिएगा इसमें, ठीक। फिर हम कहते हैं यहाँ पे कि वेस्कुलर बंडल जो होते हैं ये बंडल शीथ सेल से जो घिरे घिरे हो सकते हैं, यहाँ पे के vascular bundle bundle sheath cell से घिरे हुए हमको लीफ में दिखाई पड़ते हैं बेटा, ठीक है।
है ना। अब देखो जब हम मोनोकॉट लीफ की बात करते हैं तो मोनोकॉट लीफ में जो है लीफ मेसोफिल में हमको डॉर्स जो है वो पैलिसेड पेरेन्काइमा, स्पॉन्जी पेरेन्काइमा के रूप में हमको डिस्ट्रीब्यूशन देखने नहीं मिलता है, तो उसको हम आइसोबाइलेटरल लीफ बोलते हैं। एक समान पत्ते मेसोफिल पूरी एक समान देखने मिलती है, इसके दोनों सरफेस में मेसोफिल एक समान होती है। मोनोकॉट लीफ में हमको बबल लाइक बुलीफॉर्म सेल्स देखने मिलती हैं। इन बुलीफॉर्म सेल्स को हम मोटर सेल भी कहते हैं, जो लीफ की क्लोजिंग और ओपनिंग में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है बेटा। क्लियर? ठीक है, याद रखिएगा। बाकी वीनेशन के बारे में तो ऑलरेडी मॉर्फोलॉजी में पढ़ा हुआ हमने कि रेटिकुलेट वीनेशन डाइकॉट के लीफ में जनरली देखने मिलता है और मोनोकॉट के लीफ में जनरली हमको क्या होता है, पैरेलल वीनेशन देखने मिलता है। अब देखो ये जो इमेज है, इमेजेस आर वेरी इंपॉर्टेंट है। इस पोर्शन में जो, जो भी डायग्राम दे रखे हैं बेटा, ये सभी डायग्राम बड़े इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछ सकता है आपसे एग्जाम में, ठीक है ना। देखिए अब इसमें आप क्या देख रहे हैं, पैलिसेड मेसोफिल देख रहे हैं आप, ठीक है, स्पॉन्जी मेसोफिल देख रहे हैं आप, ठीक है, स्टोमेटा, स्टोमा के नीचे सब स्टोमेटल कैविटी दिखाई पड़ रहा है आपको। आप देखिए फ्लोएम जो है और जाइलम, फ्लोएम और जाइलम आपको दिखाई पड़ रहा है और ये बंडल शीथ सेल आपको इसको कवर की हुई आपको दिखाई पड़ रही है, ठीक है। जबकि आप क्या देख रहे हैं बेटा, आप जो मोनोकॉट लीफ में क्या देख रहे हैं आप, मोनोकॉट लीफ में आपको जो है वो मेसोफिल एक समान दिखाई पड़ रही है। यहाँ पे, यहाँ पे जो है वो कोई पैलिसेड और स्पॉन्जी मेसोफिल में डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पर हमको नहीं दिखाई पड़ रहा है बेटा, ठीक है ना, क्लियर, ठीक है बेटा, देखा आपने, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं इसमें हम। अब आते हैं बेटा सेकेंडरी ग्रोथ पे। सेकेंडरी ग्रोथ किसमें होती है, गर्थ में होती है, चौड़ाई में होती है। इसके सेकेंडरी ग्रोथ के लिए जो मेरिस्टेम रिस्पॉन्सिबल है वो लेटरल पोजीशन में होते हैं, मतलब दे आर, याद रखिए सेकेंडरी ग्रोथ के लिए जो मेरिस्टेम होते हैं उसमें कोई अपवाद नहीं है कि दे आर लेटरल मेरिस्टेम, पर इस बारे में हमको ध्यान रखना है कि they may be secondary and primary origin के। याद रखिए फेसिकुलर कैम्बियम प्राइमरी ओरिजिन का होता है, जबकि इंटरफेसिकुलर कैम्बियम जो है वो सेकेंडरी ओरिजिन का होता है। रूट में कोई अपवाद नहीं, रूट में जो, जो भी, जो भी अपना लेटरल मेरिस्टेम बनेगा, वेस्कुलर कैम्बियम बनेगा ना, वो सेकेंडरी ओरिजिन का ही बनेगा, क्योंकि वहां पर शुरू से कोई कैम्बियम रिंग प्रेजेंट नहीं होती, कैम्बियम कोई प्रेजेंट नहीं होता है। जबकि जहां यहां पर डाइकॉट स्टेम में क्या होता है कि जाइलम और फ्लोएम, जाइलम अंदर फ्लोएम बाहर, उनके बीच में एक कैम्बियम की पट्टी होती है, उसे फेसिकुलर कैम्बियम कहते हैं। शुरू से पाई जाती है, प्राइमरी ओरिजिन की होती है वो, ठीक है। तो पहला स्टेप क्या होता है हमेशा सेकेंडरी ग्रोथ का पहला स्टेप होता है वैस्कुलर कैम्बियम रिंग का फॉर्मेशन के। और याद रखिए स्टील के अंदर, स्टील के अंदर यानी जो एंडोडर्मिस से घिरा हुआ सेंट्रल सिलेंड्रिकल पार्ट है, वहां पर जो कैम्बियम रिंग बनती है वो वैस्कुलर कैम्बियम रिंग होती है, क्योंकि वो वैस्कुलर बंडल्स को बनाती है इसलिए वैस्कुलर कैम्बियम रिंग होती है। अंदर जाइलम बनाती है, बाहर फ्लोएम बनाती है। और स्टील क्षेत्र के बाहर हाइपोडर्मिस की सेल जो होती है वो कॉर्क कैम्बियम को प्रोड्यूस करती है, इसीलिए डाइकॉट स्टेम में हाइपोडर्मिस लिविंग है, कोलेनकाइमा से बना हुआ है, मोनोकॉट में नॉन लिविंग है, स्क्लेरेन्काइमा से बना हुआ है। डाइकॉट में उसको कैपेसिटी ऑफ डिवीजन वापस चाहिए, तो उसमें क्या होता है, जनरली हाइपोडर्मल सेल जो होती है वो कॉर्क कैम्बियम में कन्वर्ट होती है। कॉर्क कैम्बियम क्यों बोला? क्योंकि वो कॉर्क को प्रोड्यूस करती है। जैसे ही सेकेंडरी ग्रोथ होगा, अंदर अंदर जो है सेकेंडरी टिश्यू बनेगा तो तना चौड़ाई में बढ़ेगा, तो बाहर का एपिडर्मिस रप्चर कर जाएगा, तो उस एपिडर्मिस के रप्चर करने पर अंदर इन्फेक्शन का खतरा बढ़ जाएगा। तो वहां पर हमें एक ऐसा टिश्यू डालना पड़ेगा, रिप्लेस करना पड़ेगा, जो एपिडर्मिस की खाली जगह को जो से एपिडर्मिस रप्चर कर गई है वहां पर रिपेयरिंग कर सके, वो होता है कॉर्क। इसलिए एपिडर्मिस के ठीक अंदर वाली लेयर, लेयर जो है वो कॉर्क कैम्बियम में कन्वर्ट आती है और बाहर की ओर कॉर्क प्रोड्यूस करती है, तो कॉर्क कैम्बियम कहते हैं। हालांकि ये चीज जो, जो कॉर्क कैम्बियम, वेस्कुलर कैम्बियम अंदर और बाहर दोनों प्रकार टिश्यू प्रोड्यूस करती है। वेस्कुलर कैम्बियम अंदर जाइलम प्रोड्यूस करती है which may be ten time more than the phloem. बाहर अंदर जो बनेगा सेकेंडरी जाइलम होगा, बाहर सेकेंडरी फ्लोएम बनेगा। तो जाइलम बनता है अंदर अधिक, बाहर फ्लोएम कम बनता है, तो अंदर का से प्रेशर लगता है तो तना चौड़ाई में बढ़ जाता है। अब बाहर जब रप्चर किया चीजें तो कॉर्क कैम्बियम काम किया। अब कॉर्क कैम्बियम उल्टा काम करता है, वो बाहर कॉर्क को अधिक बनाता है, अंदर सेकेंडरी कॉर्टेक्स थोड़ा कम बनाता है। कॉर्टेक्स भी रप्चर कर गया है तो कॉर्टेक्स को रिप्लेस करता है सेकेंडरी कॉर्टेक्स, ठीक है ना। चलिए देखते हैं, दो तरह के लेटरल मेरिस्टेम यहां भाग ले रहे हैं, एक है वेस्कुलर कैम्बियम, दूसरा है कॉर्क कैम्बियम। वेस्कुलर कैम्बियम जो होता है बेटा याद रखिए, यानी यहां पर मैंने क्या कहा आपसे कि जो है meristematic layer that is responsible for cutting off vascular tissues, secondary xylem और सेकेंडरी फ्लोएम को बनाते हैं, उसे हम वेस्कुलर कैम्बियम कहते हैं, ठीक है। और याद रखिएगा कि एक यंग स्टेम जो होता है उसमें जाइलम और फ्लोएम के बीच में एक यंग एक पैच पाया जाता है, उसे हम क्या बोलते हैं, फेसिकुलर कैम्बियम कहते हैं, ठीक है। और इसी फेसिकुलर कैम्बियम के बीच में क्या बनता है, इंटर फेसिकुलर कैम्बियम बनता है। और मैंने आपको डाइकॉट स्टेम का ट्रांसवर्स सेक्शन बतलाया हुआ है, तो बताइए कि किन सेल्स को मेरिस्टेमेटिक होना पड़ेगा। यानी दो वेस्कुलर बंडल को सेपरेट करने वाली थी पिथरे सेल्स, तो ठीक फेसिकुलर कैम्बियम के ठीक सामने वाली जो पिथरे सेल होती हैं वे सेल्स मेरिस्टेमेटिक हो जाती हैं और इंटर फेसिकुलर कैम्बियम को बनाती हैं। तो इंटर फेसिकुलर कैम्बियम जब इंट्रा फेसिकुलर कैम्बियम से जुड़ता है तो पूरा कैम्बियम रिंग बन जाता है, ठीक है। और वही कैम्बियम रिंग को हम वेस्कुलर कैम्बियम कहते हैं, ठीक है, उसे हम वेस्कुलर कैम्बियम कहते हैं। और इस कैम्बियम रिंग की भी खास बात यह कि सीजनल वेरिएशन का इसके ऊपर असर पड़ता है। स्प्रिंग के मौसम में, बसंत के मौसम में ये सबसे अधिक जो है वो एक्टिव, एक्टिव रहता है। विंटर में इसकी एक्टिविटी कम हो जाती है, ठीक है। समर में एक्टिविटी इसकी कम रहती है, ठीक है। विंटर में ऑलमोस्ट बंद रहती है, समर में ऑटम में इसकी एक्टिविटी स्लो डाउन हो जाती है, ठीक है। तो हम क्या देखते हैं, हम देखते हैं कि जो भी जो भी वेस्कुलर कैम्बियम की एक्टिविटी होती है वो सीजनल वेरिएशन से अफेक्टेड होती है उनके। अब एक बात यह है कि अंदर की ओर ये सेकेंडरी जाइलम बनाता है, बाहर सेकेंडरी फ्लोएम बनाता है। तो कोई आपसे पूछता है the youngest layer of, ये the youngest layer of secondary xylem कहां मिलेगा, आप बोलोगे सेकेंडरी जाइलम का youngest layer just inside vascular cambium देखने मिलेगा। कोई पूछता है आपसे कि youngest layer of secondary phloem कहां देखने मिलेगा, सेकेंडरी फ्लोएम का यंगेस्ट लेयर, सबसे नया लेयर आपको जस्ट आउटसाइड वेस्कुलर कैम्बियम देखने मिलेगा। कोई पूछता है आपसे कि oldest layer of secondary xylem कहां देखने मिलेगा, at the centre of the stem देखने मिलेगा। कोई पूछता है ओल्डेस्ट फ्लोएम कहां देखने मिलेगा, at the periphery of stem देखने मिलेगा, क्योंकि अंदर तो नए टिश्यू बन रहे हैं तो पहले वाले टिश्यू बाहर धका दी जाएंगे।
ठीक है, तो सेकेंडरी जाइलम बनता है अंदर की ओर, सेकेंडरी फ्लोएम बाहर की ओर बनता है बेटा, है ना, ठीक है। कैम्बियम इनसाइड मोर एक्टिव होता है देन, देन आउटसाइड, मतलब सेकेंडरी जाइलम अधिक बनता है as compare to the secondary phloem, ठीक है। और याद रखिए जो हम क्या देखते हैं, हम देखते हैं यहाँ पे कि कैम्बियम जो है वो कुछ जगह पे कैम्बियम जो है वो पेरेन्काइमा की नैरो बैंड को बनाता है, जो कि जो सेकेंडरी मेडुलरी रे को बनाता है, क्योंकि प्राइमरी मेडुलरी रे तो रप्चर कर चुकी होती है, सेल्स डिस्ट्रॉय कर चुकी होती है। तो अब जो है रेडियल वाटर कंडक्शन के लिए जो मेडुलरी सेल्स बनती है वो क्या होती है, उसे हम बोलते हैं सेकेंडरी मेडुलरी रेज बोलते हैं, वो भी वैस्कुलर कैम्बियम ही प्रोड्यूस करता है। देखिए ध्यान से, है ना, इमेज देखिए आप इसमें, तो आप क्या देख रहे हैं कि पहले वाली इमेज में कैम्बियम रिंग नहीं बनी है, दो वेस्कुलर बंडल के बीच में पिथरे सेल्स दिखाई पड़ रही हैं। दूसरी वाली इमेज में आप देख रहे हो कि पिथरे सेल जो है वो मेरिस्टेमेटिक हो गई है, तो एक पूरा कैम्बियम रिंग बन चुका है। कैम्बियम रिंग अंदर की ओर मोर एक्टिविटी करता है एज कंपेयर टू आउटसाइड, तो अंदर सेकेंडरी जाइलम अधिक बनता है, प्रेशर क्रिएट होता है, इससे तने की चौड़ाई या गर्थ बढ़ जाती है, ठीक है। फिर मैंने कहा आपसे स्प्रिंग के मौसम में कैम्बियम मोर एक्टिव होता है, ऑटम के मौसम में कम एक्टिव होता है और विंटर में ऑलमोस्ट इनएक्टिव रहता है, ठीक है। तो जो जाइलम वेसल मार्च के महीने में बनती है वो ब्रॉड ल्यूमन वाली होती है सेकेंडरी वुड में। सेकेंडरी वुड मतलब सेकेंडरी जाइलम की बात कर रहे हैं, ठीक है। सेकेंडरी जाइलम जो मार्च में बना, स्प्रिंग में बना, उसमें ब्रॉड ल्यूमन देखने मिलेंगे, लेस फाइबर होगा। लेकिन जो अक्टूबर के महीने में बना, ऑटम में बना लगभग, उसमें आपको नैरो ल्यूमन देखने मिलेगा, उसमें आपको, ठीक है, मैंने आ, बाहर बनाना चाहिए वो ऐसा, ठीक है, हमको ऐसा ल्यूमन देखने मिलेगा, ठीक है। तो एक साल की अवधि में, एक वर्ष के टाइम पीरियड में क्या होगा बेटा, हमको हमको भाई फरवरी, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, वो सब मौसम आएगा पूरा, ठीक है। कहने का मतलब है कि पूरा एक साल में एक स्प्रिंग आता है, एक ऑटम आता है। तो हमने कहा ये क्या है, ये ऑटम, ऑटम हेमंत ऋतु में बनाए, ये बसंत ऋतु में बनाए कि स्प्रिंग में बनाए, ये फिर ऑटम में बना, मतलब एक साल में एक बार बसंत आएगा, एक बार हेमंत ऋतु आएगी, ऑटम आएगा। इसका मतलब ये कि यदि पट्टियों को गौर से देखो आप, तो आप क्या बोलोगे, आप बोलोगे ये दोनों एक साल को रिप्रेजेंट करते हैं, ये दोनों अगले साल को रिप्रेजेंट करते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि आप जो है वो देख, आप क्या पाते हैं, आप पाते हैं कि कैम्बियम रिंग की एक्टिविटी के कारण दो प्रकार की वुड बनती है। वुड बोले तो सेकेंडरी जाइलम, वुड बोले तो सेकेंडरी जाइलम। एक होता है ब्रॉड ल्यूमन वाला स्प्रिंग वुड, एक नैरो ल्यूमन वाला ऑटम वुड, और दोनों को मिला के क्या बोलते हैं हम, एनुअल रिंग बोलते हैं। तो एनुअल रिंग इज एक्चुअली क्या है, एनुअल रिंग एक्चुअली क्या है, वो सेकेंडरी जाइलम ही है वो, ठीक है। और उसको एनुअल रिंग को गिन के हम पेड़ की आयु का पता लगा सकते हैं। इसको हम बोलते हैं डेंड्रोक्रोनोलॉजी कहते हैं, ठीक है। साइंस की ब्रांच जिसमें कि हम एनुअल रिंग को गिन के पेड़ की आयु का पता लगाते हैं, उसे हम डेंड्रोक्रोनोलॉजी कहते हैं, ठीक है, क्लियर। फिर ऐसी वुड जो नया बना सेकेंडरी जाइलम होगा वो एक्टिव होगा, वो कंडक्शन में रोल प्ले कर रहा होगा, तो नया बना हुआ सेकेंडरी जाइलम जो होता है वो एक्टिवेटेड होता है, उसे सेप वुड कहते हैं। और जो ओल्डेस्ट सेकेंडरी जाइलम होगा वो काम करना बंद कर चुका होता है, उसमें जाइलम पेरेन्काइमा अंदर की ओर उभर कर अपने आप को जो है लिग्निफाइड कर चुकी होती है, और वहां पर जो है वो जो, जो वेसल्स हैं ओल्ड सेकेंडरी जाइलम के वेसल्स ब्लॉक हो चुके होते हैं, और ब्लॉक करने वाला स्ट्रक्चर कहलाता है टाइलोसस।
Tylosis is the extension of the xylem parenchyma, जो जाइलम वेसल को ब्लॉक करते हैं, और ये जाइलम पेरेन्काइमा लेटर बाद में लिग्निफाइड आती है, और इसे बोलते हैं हम क्या बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं बेटा हार्डवुड कहते हैं। तो हार्डवुड नॉन कंडक्टिंग होती है, कंडक्शन नहीं करती है, जबकि सेपवुड जो है वो कंडक्टिंग होती है, फंक्शनल होती है, ठीक है। एक डाइकॉट स्टेम का एक डाइक, एक एंजियोस्पर्मिक ट्री है, डाइकॉट स्टेम है, उसमें कई साल की उसकी यदि उम्र है तो उसमें सबसे बड़ा बीचों बीच का जो पोर्शन देखने मिलेगा वो हार्डवुड का पोर्शन होगा। हार्डवुड के पोर्शन का ही इस्तेमाल हम जो है फर्नीचर को बनाने में करते हैं, ठीक है। कॉर्क कैम्बियम क्यों बना? कॉर्क कैम्बियम इसलिए बना क्योंकि बाहर का एपिडर्मिस रप्चर कर गया था, तो जो हाइपोडर्मिस था उसने अपने आप को एक्टिवेट किया, कॉर्क कैम्बियम में कन्वर्ट हो गया, बाहर उसने कॉर्क बनाया। कॉर्क सुबेराइज सेल्स होती हैं, डेड सेल होती है कॉर्क, और ये एक प्रकार से वाटर के लिए, एयर के लिए इम्परवियस होती है। तो ये क्या करती है, ये बाहर से कोई भी खतरे को अंदर आने से रोक देती है कॉर्क सेल्स, ठीक है। और अंदर की ओर कॉर्क कैम्बियम ने क्या बनाया, उसने सेकेंडरी कॉर्टेक्स बनाया, क्योंकि अंदर की कॉर्टिकल सेल भी डैमेज हो गई थी। तो याद रखिएगा जो कॉर्क सेल होती है उन्हें हम बोलते हैं फेलम बोलते हैं, फेलम मींस कॉर्क, ठीक है। फेलोजन जो फेलम को बनाने वाला है वो है कॉर्क कैम्बियम, ठीक है। और जो फेलोडर्म है बेटा वो क्या है, फेलोडर्म होता है सेकेंडरी कॉर्टेक्स, ठीक है। और इन तीनों को मिला के बोलते हैं हम पेरिडर्म, ठीक है, याद रखिए। तो ये कॉमन क्वेश्चन है, ये मैं कह रहा हूं आपसे आएगा एग्जाम में, मतलब आएगा, मैं कह रहा हूं आपसे आएगा मतलब आएगा कि, कि पेरिडर्म किससे मिलकर बनाता है, फेलम, फेलोजन, फेलोडर्म के, क्लियर। तो पेरिडर्म जो है किससे मिलकर बना होता है, फेलम, फेलोजन और फेलोडर्म, ठीक है। और याद रखिएगा तो ये जो है वो फेलम मतलब कॉर्क, फेलो, फेलोजन मतलब कॉर्क कैम्बियम और फेलोडर्म मतलब होता है बेटा सेकेंडरी कॉर्टेक्स के। अब एक वर्ड आता है bark. All the tissues outside vascular cambium, vascular cambium से बाहर के सभी टिश्यू को हम क्या बोलते हैं, बार्क बोलते हैं एक साथ। तो मतलब वैस्कुलर कैम्बियम से बाहर क्या था, फ्लोएम बाहर था, पेरिसाइकल बाहर था, endodermis, general cortex, hypodermis, epidermis सब बाहर था। मतलब all the tissue outside vascular cambium are known as bark. तो इसका मतलब है किसी पेड़ की छाल को निकाल देने पर ट्री को सबसे अधिक हानि होती है, क्योंकि उसकी बार्क निकल जाती है, बार्क निकल जाती है तो फ्लोएम निकल जाता है, फ्लोएम निकल जाएगा तो फूड का कंडक्शन रुक जाएगा। रूट डाइज फर्स्ट, पहले रूट मर जाएगी, क्योंकि रूट बोलेगी फूड तो चाहिए बाहर से, हमको नहीं मिल रहा है, तो पहले रूट मर जाएगी और फिर बाद में पूरा पौधा मर जाएगा वो, ठीक है, क्लियर। फिर अब कॉर्क को मैंने बताया कि कॉर्क तो इंपरवियस है, तो प्रॉब्लम तो ये हो गई ना कि एपिडर्मिस रप्चर किया, वहां पे कॉर्क का लेयर बन गया, पर वो कॉर्क बोलता है ना एयर को जाने दूंगा ना वाटर को जाने दूंगा। अब अंदर हवा कैसे आए, रेस्पिरेटरी सिस्टम तो होता नहीं प्लांट में, तो टिश्यू को एयर तो पास करनी पड़ेगी। तो कॉर्क के बीच में आपको, कॉर्क की जो लेयर होती है बीच बीच में आपको कुछ सेल ऐसी दिखाई पड़ेंगी जिनमें कि आपको सुबेरिन की लेयर नहीं दिखाई पड़ेगी, सुबराइज सेल नहीं होंगी, वो नॉर्मल सेल सेल्स होंगी, उन्हें हम कॉम्प्लीमेंट्री सेल्स बोलते हैं। और एक लेंस के समान स्ट्रक्चर वहां पर बना होगा जिसको हम लेंटिसेल बोलते हैं। तो lenticel are for the air exchange. Lenticel आपको सेकेंडरी ग्रोथ जहां होगी वहां देखने मिलेंगे और ये वायु विनिमय में, एयर एक्सचेंज में रोल प्ले करते हैं, ठीक है, क्लियर। इमेज इंपॉर्टेंट याद है, कॉम्प्लीमेंट्री सेल कहां होती है याद रखिएगा इसको, ठीक है। फिर रूट में सेकेंडरी ग्रोथ, तो मोनोकॉट की रूट में सेकेंडरी ग्रोथ नहीं होती है, डाइकॉट की रूट में सेकेंडरी ग्रोथ होती है। और पूरा का पूरा कैम्बियम रिंग जो होता है जाइलम और फ्लोएम के बीच में प्रेजेंट जो जो पेरेन्काइमा सेल होती है उनके मेरिस्टेमेटिक होने पर बनता है। मतलब secondary vascular cambium secondary in origin in dicot root and partly primary and partly secondary in origin in dicot stem, याद रखिएगा, ठीक है ना। तो पूरा का पूरा कैसे बनता है वो, वो जो है वो सेकेंडरी ओरिजिन का होता है। तो ये डाइकॉट स्टेम में हमें, बाकी डाइकॉट रूट में हमको सेकेंडरी ग्रोथ दिखाई पड़ती है। तो मैकेनिज्म बिल्कुल वैसे ही वैसे ही बनेगा, सेकेंडरी वैसे क्या बनेगा, वैसे जो है वो अपना सेकेंडरी जाइलम बनेगा अंदर की ओर, सेकेंडरी फ्लोएम बाहर की ओर बनेगा बेटा, ठीक है। यहाँ पर हाइपोडर्मिस को जो, जो यहाँ पर हाइपोडर्मिस के पेरिसाइकल भी कॉर्क कैम्बियम को बनाने में रोल प्ले करती है, क्लियर, ठीक है। चलिए, तो यहां पर बेटा हमने क्या देखा, हमने देखा कि ब्रीफली हमने जो है पिछले एक घंटे 25 मिनट में हमने जो है वो पूरा एनाटॉमी का चैप्टर हमने एक बार मेन मेन कॉन्सेप्ट सारे हमने रिकॉल कर लिया। अब आप उठा के देखना जो एग्जाम में जितने एमसीक्यू आए हुए हैं अभी तक वो सारे इस लेक्चर में ऑलमोस्ट कवर हो गए बेटा। तो ये मैंने पहले भी आपसे कहा है, मैं बार बार इस बात को इसलिए बोलता हूं ताकि आप मेरी बात को गलत ना ले लें। मैं रेगुलर क्लासेस का कोई विकल्प नहीं है, ये क्लास उन बच्चों के लिए है जो बच्चे ऑलरेडी एक बार रेगुलर क्लास अटेंड कर चुके हैं, जिन्होंने अपने नोट्स बनाए हुए हैं, उनके लिए है। तो इस क्लास का पर्पस इतना भरे कि एक बार मेन मेन कॉन्सेप्ट आपके दिमाग के सामने से निकल जाए। तो इस क्लास में मैं 100% कवर नहीं कर पाता हूं, इसमें मैं क्या करता हूं, मेन मेन जो मेन कॉन्सेप्ट है उसको मैं पिकअप कर पाता हूं बेटा, ठीक है ना, क्लियर। तो एक तरीके से ये क्या है, जैसे क्रैश कोर्स की क्लास होती है वैसी ही एक क्लास है जिस क्लास में हमारा पर्पज ये है कि एक बार मेन कॉन्सेप्ट पूरा देख लें, कुछ शॉर्ट नोट को हम बना लें और हम अपना चैप्टर में फिर सारे एमसीक्यू लगा लें, क्योंकि आप ऑलरेडी एक बार तो पढ़ चुके हैं आप अच्छे से, है ना बेटा, ठीक है। और देखो मैं बीच में बोला अभी आपसे कि अभी बहुत सारे प्लान प्लानिंग ये सब नहीं, अभी सिर्फ एक प्लान होना चाहिए जिंदगी का कि 2021 का एग्जाम निकलना चाहिए, उसके लिए हम सारा एफर्ट करेंगे। नीट दो बार होगा, नीट चार बार होगा, नीट कितनी बार होगा, अरे फालतू बातें तुम एनटीए बोल देगा ना, अनाउंस कर देगा, तुम काहे टेंशन लेते रहते हो बैठ के, तुम क्या कर लोगे, दो बार होगा तो, चार बार होगा तो क्या कर लोगे, नहीं एक ही बार देके एग्जाम निकालना ना, हम अपना एक बार देके एग्जाम निकाल लेंगे, बात खत्म हो गई। तो पढ़ने में फोकस करते हैं, फालतू की चीजों में कि सर इस पर वीडियो बना दो, उस पर वीडियो बना दो, अरे क्यों वीडियो बना दो, उस पर वीडियो बनाएंगे आपके पढ़ने के लिए, कंटेंट में वीडियो बनाएंगे बेटा, है ना। क्योंकि देखो आपका मेरा वक्त बहुत कीमती है कि हम लोग बहुत बड़े मुहिम पे, मिशन पे, मिशन के ऐसे पास होते हैं तो बहुत सारे डिस्टर्बेंसेस हमको मिलते हैं, हमें उनसे बचना है, पढ़ने पर फोकस करना है, ठीक है बेटा। कि मेरी किसी बात का बुरा ना माना करो, मैं जो कहता हूं सिर्फ और सिर्फ आपके भले के लिए कहता हूं, ठीक है। Have a great day ahead बेटा, ऑल द बेस्ट।